Radhe Radhe to all. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वन डे फ्री क्लास के अंदर। आज का टॉपिक मैडम ने बहुत सोच समझ के दिया था हमें, astrology, karma एंड destiny. वैसे मैं बता दूं कि ये 4 दिन लगातार आपको same time, same ID, same password से आप सबसे हम आग्रह करेंगे कि आप सब लोग आइए। कल हम बात करेंगे, जो स्पेशल सेशन रखा गया है कल का, mystic power of Rahu and Ketu. तो कल भी हम 7:07 पर सेम आईडी पासवर्ड से मिलेंगे, उसमें हम बात करेंगे राहु और केतु की पावर्स के बारे में। उसके बाद हम 3 तारीख को मिलने वाले हैं हेल्थ एंड एजुकेशन astrology के ऊपर, और 4 तारीख को हम मिलने वाले हैं वैदिक कैलेंडर जो होता है, the power of panchang, tithi, nakshatra, varsha, yoga and karma. तो ये चारों दिन अलग अलग टॉपिक लिए गए हैं, लेकिन मैडम की एक बहुत ही स्पेशल क्लास आ रही है जो 4 महीने की क्लास है। आज आपको बहुत ही अच्छा सुंदर ऑफर मिलने वाला है, आप अंत तक बने रहिए, क्योंकि देखिए जब वेबिनार का ऑफर आता है उस टाइम आप क्लेम नहीं करते हैं तो फिर बाद में फिर रिक्वेस्ट करते हैं कि थोड़ा सा इसमें कर दीजिए, कल हमने वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं देखी, मेरे पास तो वीडियो रिकॉर्डिंग आई नहीं थी। इससे अच्छा है कि आप जब ऑफर आता है तो उसको अवेल कर लें। एक बार और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैडम का भी बहुत बहुत स्वागत है। चित्रा मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार राधे राधे कर लेते हैं, उसके बाद शुरुआत करते हैं।
ठीक।
चलिए सभी लोग बोल सकते हैं राधे।
Radhe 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 Ma'am.
Radhe Radhe Radhe.
Radhe ma'am.
Radhe Radhe.
Radhe Radhe.
आज आप सब लोगों ने अपना कीमती समय दिया। कोशिश करेंगे कि आज आप कुछ ऐसा लेकर जाएं जो आपके लिए नया हो, जो आपके नॉलेज में थोड़ी सी वृद्धि कर सके और आपको अपग्रेड करने में मदद कर सके। सेशन शुरुआत करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि जितने ज्यादा कैमरे ओपन होंगे उतना ही अच्छा सेशन मैडम ले पाएंगी। आप थोड़ी सी रेस्पेक्ट मैडम को दीजिए, मैडम आपको बहुत कुछ देने वाली है। चित्रा मैडम के बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा। लगभग 20 साल से astrology में है मैडम, जिसमें लगभग 17 साल से तो वो टीचिंग में है ही, 5-6 साल की उनकी मेहनत उसके बाद से, लेकिन आज भी उन्होंने सीखना नहीं छोड़ा, अपने आप को अपग्रेड करना नहीं छोड़ा। यही कारण है कि उनकी जितनी भी रेमेडीज रहती हैं वो 100% काम करती करती हैं। देखिए हम भगवान नहीं हैं, लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे शास्त्रों का ज्ञान रहता है जिसको यूज कर कर हम अपनी लाइफ में ब्लेसिंग ला सकते हैं। जो हार्डवर्क है वो तो हमें पुट ऑन करना ही करना होता है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे टूल हैं हमारे पास, ऐसी विद्याएं हैं हमारे शास्त्रों में जिसका इस्तेमाल कर कर हम अपनी लाइफ में बहुत नहीं बहुत ज्यादा ब्लेसिंग ला सकते हैं। उन्हीं में से एक है ज्योतिष शास्त्र यानी कि astrology. आप सभी लोग इंटरेस्टेड होंगे इसीलिए आए होंगे, या कुछ नया सीखने आए होंगे, या आपके पास कैसे न कैसे लिंक आया होगा। आप अपने आप को भाग्यशाली मानिए, क्योंकि कोई भी यहाँ पर numerologist, astrologist, tarot card reader, healer, western world की कोई विद्या जानता होगा, किसी न किसी चीज में आप पारंगत होंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, उन सब की जड़ astrology ही है। Astrology is the most accurate, perfect, tested, tried और ज्योतिष शास्त्र से रिलेटेड है। इसमें कोई if but कोई भी नहीं कहता। इवन दो आप लाल किताब भी पढ़ेंगे तो लाल किताब की जो मदर साइंस है वो भी astrology, पाराशरी ज्योतिष ही है। तो आज हम बात करने वाले हैं पाराशरी ज्योतिष, वैदिक ज्योतिष के बारे में। और ये जो चारों टॉपिक रखे गए हैं सारे के सारे रिलेटेड हमने वैदिक astrology के ही रखे गए हैं। क्या कोर्स आ रहा है, कैसा है, वो सब भी आपसे बात करेंगे। और चित्रा मैडम की जितनी तारीफ की जाए कम है, क्योंकि वो एक एस्ट्रोलॉजर्स के साथ साथ लाल किताब एक्सपर्ट भी हैं, केपी एक्सपर्ट भी हैं, जेमिनाई जानती हैं, इसके अलावा बैच फ्लावर रेमेडी एक्सपर्ट हैं, अरोमा थेरेपिस्ट हैं, डाइटिशियन हैं और बहुत कुछ। उन्होंने अपनी जर्नी में कभी भी सीखना नहीं छोड़ा। जिस तरीके से मैं जानता हूं कि मधु जैन जी हैं जो मुझे दिख रही हैं, अभिलाषा जी हैं जो मुझे दिख रही हैं, गीता शाह जी हैं, जिन लोगों को मैं देख पा रहा हूँ, सुनीता कौशिक जी हैं, जो बहुत सारे लोगों को मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ जिनका कैमरा ओपन है, जिनको सीखने की भूख है। और मैं आप सबसे वादा करता हूं कि जैसे जैसे आप सीखते जाते हैं अपने आप को अपग्रेड करते ही जाते हैं। तो उसी श्रृंखला में आज स्टार साइन लेके आया है एक और क्लास जो बहुत ही अमेजिंग है, उसकी भी हम अभी चर्चा करेंगे। चित्रा मैडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इतने सारे लोगों की रिक्वेस्ट पर ही हम ये कोर्स लाए। बाकी मैडम तो बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग छोटे छोटे कोर्स लाती है ताकि आपको बहुत ईजी टू यूज समझ में आ जाए। लेकिन इतना 4 महीने का कोर्स लाने का सिर्फ एक ही रीजन था, जिन्हें astrology से प्यार नहीं है उन्हें भी हो जाए, और जो astrology का ए भी नहीं जानते हैं वो भी ये कोर्स कर सकते हैं। इसीलिए आपको जब एक आप बहुत बड़ी इमारत देखते हो ना तो आपको बहुत मजा आता है, लेकिन उसकी नींव के पत्थर से लेकर जब उसकी टॉप बनता है ना, उसके जो बीच की जर्नी है ना, वो ये हमारी 4 महीने की जर्नी रहने वाली है। चित्रा मैडम, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज के topic की चर्चा शुरुआत करते हैं।
Thank you Purushottam ji. Thank you Purushottam ji, Radhe Radhe. Star shine का धन्यवाद और आपका भी बहुत धन्यवाद। और जैसे पुरुषोत्तम जी ने बोला कि अभी हमने सोच, क्योंकि इतना समय नहीं होता था, तो शायद ये मेरे गुरु का आशीर्वाद है। आज से 12 साल पहले मेरे गुरु मिले थे जिनके पास मैंने रिसर्च किया था, और 12 साल बाद फिर से टॉरस में जो है जुपिटर आए हैं, तो शायद उसी का ये ब्लेसिंग है कि मैंने एक मिनट में बोला हाँ करा दे। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे मैडम एक पूरा ऐसा कंप्लीट कोर्स कराओ जहां पर हम कभी भी ना कहीं पर भी ऐसा फील ना कर पाए अभी कहीं ना कहीं हम इनकम्प्लीट है, कहीं ना कहीं हम इनकम्प्लीट। आज हम बात करेंगे, थोड़ा इंटरेक्टिव सेशन भी रखेंगे और मैं भी बहुत कुछ कोशिश करूंगी आज आपको देने की और आपके मन में चलने वाली बहुत सारी बातों, क्योंकि हमें बातों का जवाब ही नहीं मिलता है ना। तो सबसे पहले मैं शुरू करूंगी। सबसे पहले हम अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और हम अपनी क्लास वेबिनार की शुरुआत करते हैं गणेश जी को याद करते हुए। ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः। माँ सरस्वती का ध्यान करते हुए कि माँ सरस्वती मेरी जीवा में विराजमान हो, ताकि जो भी ज्ञान मैं दूँ उसमें उनकी वाणी का वास हो। ओम सरस्वती नमः, ओम सरस्वती नमः, ओम सरस्वती नमः। मैं मेरे गुरु को भी श्रद्धा से नमन करती हूँ और आप सबका फिर से धन्यवाद। देखो, बहुत बहुत अच्छा टॉपिक है और वैदिक ज्योतिष, ठीक है। आप लोग सबसे पहले पूरे दिन में क्या कहते हो? अरे आज तो मेरा काम हो गया, आज तो मेरा भाग्य जाग, ठीक है। तो भाग्य हमारा कहाँ से आता है? भाग्य हमारा आता है नौवें घर से, और वैदिक ज्योतिष का सीधा सीधा संबंध है 9th house, ठीक है। मैं दो चार लोगों से बात करूंगी, क्यों पढ़नी है ज्योतिष या क्यों कुछ भी करना है, किस लिए करना है, क्या जरूरत है करने की, कौन जवाब देगा? एक दो हैंड रेज करें जरा।
चलिए इस सेशन को इंटरेक्टिव बनाते हैं। कौन कौन बात करना चाहेगा? वैसे तो इतनी सारी विद्याएं हैं तो भी हम ज्योतिषी क्यों करें?
क्यों सीखे, क्यों करें?
पार्टिसिपेट कीजिए, सही या गलत उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सब परिवार कहते हैं।
ये भवसागर में भटकते रहोगे जब तक सही का ज्ञान नहीं मिलेगा। जब ज्ञान मिलता है, हर शब्दों में ज्ञान है। पहले ध्यान है श्रीमती जी बोलते थे, हस्बैंड भी श्रीमती जी बोलते थे, तो पत्नी पत्नी कैसी बढ़िया चाय लेके जाती थी राजीव जी। श्री का मतलब होता है लक्ष्मी और मती का मतलब होता है ज्ञान, सरस्वती। तो वो भी कहती थी लो जी सर, आज क्या बोलते खड़े होके ले ले।
Very true.
तो शब्दों में बहुत ज्ञान है और जब जब इनका मतलब समझ आएगा, मैं अपने एक्सपीरियंस भी बताऊंगी कि मेरा ज्योतिष के 7 साल पढ़ने के बाद भी ये समझ नहीं आया था। वो मेरे गुरुदेव की बड़ी कृपा थी जिन्होंने एक्चुअली में मुझे ज्योतिष का मतलब सिखाया। ज्योतिष ये ग्रह व्रह से अंदर इनकी हिडन क्या थ्योरी है वो समझने वाली बात है। कर्म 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 तो समझते हैं, लेकिन एक्चुअली में कर्म
Very true, very very true.
आज उसकी हम बात करेंगे और जहां आपको जवाब मिलेगा कि अगर हम रेमेडीज करते हैं तो कहाँ हमें रिजल्ट आता है और कहाँ नहीं आता और कहाँ रेमेडीज का फर्क है। ऑल दो एक सेशन में तो ये इतना बड़ा सब्जेक्ट है कि शायद अपना तो पूरा जन्म भी आज तक भी कुछ नहीं आता और आगे सब तक मरते दम तक भी कुछ नहीं आएगा। फिर भी मैं अपनी तरफ से ट्राई करूंगी। मेरे गुरु बहुत अच्छे बैठे हैं, मेरे होरोस्कोप के अंदर, और मुझे बहुत अच्छी गुरु की कृपा प्राप्त हुई है। तो जो भी मेरे गुरुओं से, हालांकि उनके तो हम पाँव के बराबर भी नहीं है, धूल मिट्टी के बराबर भी नहीं है, फिर भी जो भी थोड़ा बहुत ज्ञान उनसे हमने ग्रास्प किया है वो आपके साथ देने की कोशिश करेंगे। क्यों सीखनी है ज्योतिष, किस लिए सीखनी है जब सब कुछ फिक्स है, किस्मत है?
राजीव जी से पूछ ले।
हाँ, इनसे पूछो क्यों सीखनी है, क्या करना है सीख के, कुछ बदलना तो है नहीं।
राजीव जी बताइए।
नहीं सर, मैं तो यही बताऊंगा जी कि ठीक है, अकॉर्डिंग टू अगर हम सीखते हैं at least we know where to hit. Hit तो सारे करते हैं, मगर हमको एग्जैक्ट लोकेशन, एग्जैक्ट वो चीज़ों का पता लगता है where to hit rightly, and that is I believe कि this is the only thing जो मेजर होती है इसके अंदर इंफॉर्मेशन। तो मतलब देखिए वो तो सही है कि डेस्टिनी चेंज नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हम उसको हिट करके थोड़ा थोड़ा वो जो है उसकी एवरेज ला सकते हैं।
जी,
That's what I feel ma'am.
चलिए,
लेकिन अगर डेस्टिनी फिक्स है राजीव जी आप ही की बात बोलते हैं, क्या हर बंदा समाधि ले सकता है?
हाँ जी। नहीं, बिल्कुल नहीं।
कुछ ही बंदे क्यों ले पाते हैं?
क्योंकि वो उनका ट्रैक, अब वो यही तो है, ये ट्रैक तो दिलाता है ना जी मैम, ज्योतिष वो देता है, एटलीस्ट ट्रैक दे देता है उस चीज को कि हमें चाहे पता हुआ है कि अब जैसे आप बता रहे हैं कि भाई हाँ जी जी, मतलब मैं मेरे को इच्छा है, लेकिन मैं वो कैसे करूंगा क्या नहीं करूंगा, वो एक ट्रैक मिल जाता है।
कहीं ना
That's what I feel.
वो अपने बिल्कुल कर सकते हैं, और आप डेस्टिनी भी चेंज कर सकते
Very true.
हो, डेस्टिनी भी चेंज कर सकते हो जब आप ये समझ पाते हो कि एक्चुअली में मेरी डेस्टिनी है क्या और वो कैसे चेंज होगी। जब कर्म डिसाइड है, किस्मत डिसाइड है, तो फिर कोई भी साइंस करने का क्या फायदा है? बैठो आराम से, सोते हैं, पढ़ते हैं आराम से, क्या करते हैं, क्या जरूरत है फिर, है ना?
तो ठीक है, देखिए पता है कि भाई यहाँ भी अगर अगर अभी मैं मेरे तो अभी डेथ हो नहीं सकती तो मैं बस के आगे खड़ा नहीं हो सकता, यहाँ भी अगर मरना देखी जाएगी, लेकिन फिर भी ये वही तो चीज़ है कि वो हम ट्रैक तो देख लेते हैं, वो हमें पता भी जो भी प्रिकॉशन
तो
एक दो।
लेने हैं, जो एक्शन लेने हैं, वो लेंगे हम डायरेक्टली।
जी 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 राजीव जी, अच्छा बताया आपने। सर मैडम एक दो क्वेश्चन, एक दो और आंसर लेते हैं बाकी।
हाँ, एक तो सोच लेते हैं। देखिए ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है जहाँ पे लोग सीखने के बाद भी ना पीछे हटते हैं।
जी
मैं सोचती हूँ सिर्फ पीछे नहीं हटो, इसको समझो, जानो, पहचानो, टच करो, प्यार करो। और जरूरी नहीं होता हर जगह काउंटेड मनी आती है। और वैदिक astrology, कोई भी astrology आप नहीं सीख सकते अगर आप वैदिक astrology को टच नहीं करते, ठीक है। वैसे Vedic astrology is the mother and ninth house is your father DNA and ninth house is Vedic astrology. वो क्या है, कैसे काम करती है, अभी हम उस पर बात करेंगे। एक दो जनों से और बात
सुनंदा जी से बात कर लेते हैं।
करेंगे।
Good evening ma'am.
नहीं,
मैंने ये बहुत बार देखा है कि आप दूसरों के साथ अच्छा करो, कितना मर्जी अच्छा करो, सामने वाले को भी पता है कि आप मेरे साथ अच्छा कर रहे हो, लेकिन still people don't like you.
<laughs>
ऐसे क्यों? मतलब आप, हाँ, और मेहनत के बराबर फल नहीं मिलना, ये एक बहुत बड़ी चीज मैंने देखी है।
चलो बहुत अच्छा जी, बोलो बोलो। चलो आपका क्वेश्चन ये है कि हम,
आप कितने
ये तो क्वेश्चन हो गया वैसे।
कोई बात नहीं, चलो उसको भी जवाब दे देंगे आपकी जिज्ञासा का भी।
<laughs>
हाँ
आपका क्वेश्चन है कि बहुत अच्छा करने के बाद भी हमें अच्छा नहीं मिलता।
हाँ, अच्छा नहीं मिलता है। Everybody will like you, but कहीं ना कहीं लोग आपसे जलते हैं बिना बात के लिए।
हाँ ठीक है, वो मैं आपको अभी थोड़े से कर्मा पढ़ाऊंगी तो समझ में आ जाएगा, लेकिन आपकी बात का जवाब दे दूँ। एक बार एक लेडी आई मेरे पास 3 साल पहले, बहुत पैसा और बहुत बड़े SDM के पद पे, लेकिन उसका बेटा उसे मारता था। उसने बोला मैं अपने बच्चे के लिए खुद खाना बनाती हूँ, जबकि मेरे पास 4-5 नौकर है, लेकिन फिर भी मेरा बच्चा जो है मुझे पाँव से खाना फेंक देता है। तो क्या is any point any marcation कि अगर किसी के पास एक पद है तो वो दूसरी जगह सुखी है? है ऐसा कुछ? इसका मतलब कोई ना कोई कर्मा कनेक्शन है। हमने पास्ट लाइफ नहीं देखा। उस लेडी, हमारे पास्ट लाइफ का आपने एक सुना होगा, एक लीफ का होता है जिसमें आप पास्ट लाइफ में भी जाके देख सकते हो कि आपने पास्ट लाइफ में जाके किया। उस लेडी ने पास्ट लाइफ में जाके वो जो होता है ना हमारा थंब से जो होता है उसके अंदर जो वो पत्रे खुलते हैं उसमें उसने
हाँ, बिल्कुल सही था, बिल्कुल सही था।
हाँ।
तो किस लाइफ में उसमें एक ऐसी जगह पर वो थी, होल्ड करती थी जहां पर वो यंग बच्चों को खूब मारती थी। तो every karma is come to us is depend intensity. वही इंटेंसिटी आज आपको पढ़ानी है, वही आपको पढ़ाना है, ताकि you can answer out the all सब चीजों का कि
पर वो एटलीस्ट ज्योतिष पढ़ के फिर वही जैसे सर ने पहले बोला था, you can hit the nail, at least आपको पता लगे कि कुछ उपाय है या कुछ।
यस। कभी मुझे फ्यूचर में टाइम मिला तो I will teach you the karmic astrology, which is a very unique subject of astrology, which need very practice, but you will get the answer of all. आप तो अपनी बात कर रहे हो, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बताती हूँ। मुझे कोई शर्म नहीं आती कोई बात शेयर करने से, हाँ, क्योंकि मैंने लाइफ में ऐसे ही लर्निंग करी है। ठीक है, अभी मेरी मदर इन लॉ थी, मैं कुछ भी कर लूँ, कुछ भी कर लूँ, at the time of death also, तो उन्होंने बोलना ही बोलना है। मैंने मेरे गुरुजी को कॉल किया जब मुझे इतना ज्ञान नहीं था, है ना, तो हमारे को, मैंने उनका गुरुजी देखो इतना बोलते मुझे गुस्सा आ जाता है। गुरुजी ने बोला आज से तू ब्लेस करना शुरू कर दे। मतलब very near to death, doctor जवाब दे चुके थे, 10-15 दिन बाद उनकी डेथ हुई थी। मैंने चांट करना शुरू करा, मतलब मैंने उनके लिए अच्छा बोलना शुरू करा। वो कहते जो भी वो बोले बस तू thank you बोल दे। मतलब अभी मैं मेरे गुरुजी को कभी नहीं पूछती हूँ आपने मुझे ये जवाब क्यों बोला। अगर उन्होंने बोला तो I have to do, कुछ ना कुछ बोल करना ही है। आप बिलीव नहीं करोगे, 5-6 दिन बाद उन्होंने मुझे बुलाया और बोला मैंने तेरे को लाइफ में इतना टॉर्चर किया है, फिर भी तू उन्हें मेरी इतनी सेवा करी, और उन्होंने मेरे हाथ जोड़े। तो गुरुजी ने मुझे बोला कि देख तेरे कर्मा थे लेकिन तूने अच्छे से करे, तेरे कट हो गए, और तेरे कर्मा थे, अगर तू अभी भी ये सब चीजें करती तो तेरे को दोबारा से ये लाइफ में आता। It's all about karma थे, पढ़ेंगे
तो मैम बच्चों का करा हुआ भी कहते हैं माँ बाप भुगते हैं, और माँ बाप का करा हुआ बच्चे।
अभी अभी आप,
सब समझेंगे मैडम, वो सब समझेंगे अभी।
और
हाँ मैं तो आपसे ये पूछ रही हूँ भाई क्यों ज्योतिष पढ़नी है, मतलब अब आपका सवाल ये है कि जब हम कर रहे हैं तो हमें क्यों नहीं आंसर मिल रहे। आप अगर इस कोर्स को, इस चीज को सही से समझोगे, आपके अंदर चेंज आएगा और आप आने वाले बहुत सारे कर्मास को चेंज कर पाओगे। मैंने मेरी लाइफ में चेंज करा जब मैंने इन चीजों को समझा। That is why I am so cool और बैलेंस्ड। ठीक है, तो चलो जी चलते हैं आगे फिर।
जी।
तो आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत सुंदर है और ये टॉपिक बहुत सेंसिटिव है। ये बहुत सारे लोगों का सवाल है। जब लोग हमारे पास कंसल्टेंसी के लिए आते हैं तो हम उनके हर बात का जवाब नहीं दे पाते हैं क्योंकि लैक ऑफ टाइम। ठीक है, तो इसीलिए मैंने पुरुषोत्तम जी को बोला एक सेशन ऐसा रखो जो भले ही थोड़ा अध्यात्म का लगे, लेकिन अध्यात्म के बिना, अपने स्वयं के बिना जीवन अधूरा। ठीक है, तो ये टॉपिक क्या है? Astrology, karma and destiny. क्या है ये astrology? सबने सुना है भैया, सब डेट ऑफ बर्थ निकलवा लिया या फिर नामकरण करवा लिया या तो फिर घर का मुहूर्त निकलवा लिया, शादी का मुहूर्त निकलवा लिया। मेरे हिसाब से तो आज तक जीवन में किसी ने शादी अपनी मर्जी से भले ही भाग भूग के कर ली हो या फिर कोर्ट मैरिज कर ली हो, लेकिन बाकी सबने तो पंडित जी से मुहूर्त निकलवाया होगा। तो कुछ तो है, है ना, कुछ तो है। तो अब ये astrology का क्या लिंक है? क्या astrology हमारी destiny चेंज कर सकती है? क्या is anything karma? कर्मा कुछ है? मैं तो सब कुछ अच्छा कर रहा हूँ, आज अच्छा करूंगा तो अच्छा ही होगा, डेफिनेटली अच्छा ही होगा। ठीक है, तो astrology क्या है? हमेशा से धर्म और साइंस के साथ में जुड़ा हुआ रहा, हमेशा से रहा है, ये युगों युगों से रहा है, आज की बात नहीं है, हर युग में रहा है। लेकिन क्या होता है, परसेंटेज ऑफ पीपल से हम डिसाइड करते हैं। आज मैं आपको रेमेडीज भी बताऊंगी, जितना टाइम हुआ ना मोर देन, तो मैं आपको काफी कुछ बताने की कोशिश करूंगी। ठीक है, तो साइंस हमेशा प्रूफ मांगती है।
ठीक है। और जो प्रूफ हमें नजर आता है वो साइंस है। धर्म है ना, वो महसूस किया जाता है, वो दिखाई नहीं देता, वो इनर है, साइंस आउटर है। तो जो आउटर है और जो इनर है उनकी बात नहीं कर सकते। लेकिन astrology कर्म और destiny की क्या है, एक स्ट्रिंग है जिसको पढ़ के समझ के हम रिडिम्पशन कर सकते हैं, हम आगे के कैलकुलेशन को कैसे कम कर सकते हैं, क्यों एक बच्चा अपने पेरेंट्स का नाम ऊंचा कर रहा है और क्यों एक बच्चा अपने पेरेंट्स को मार रहा है, is there यानी डिफरेंस? क्या दोनों के बच्चे, क्या दोनों के माँ बाप ने उनको प्यार नहीं है अपने अपने बच्चों से? अगर कभी आपने जेल विजिट किया हो या आपने अपने अड़ोस पड़ोस में देखा हो या कभी कहीं पर ऐसे लोगों को आपने देखा हो, मोस्ट ऑफ the people आपको ऐसे मिलेंगे, they have not doing crime, why they have faced, उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं है। तो इसका मतलब समथिंग है ना, कहाँ से आ गई वो चीज, है ना। तो इसकी हम बात करेंगे, अलग अलग समझेंगे, कैमरे खोलोगे अच्छा लगेगा। और मैं आपको बता दूं, जीवन का सबसे बड़ा ऋण, मैं बोलना नहीं चाहती because गुरु शब्द बहुत बड़ा है, बट जो भी आपको छोटा सा भी ज्ञान दे रहा है वो कुछ तो दे ही रहा है हमें। जो जीवन के अंदर प्रभु ऋण से भी बड़ा जो ऋण है वो है गुरु ऋण। और गुरु ऋण कहते हैं आपकी पत्री में भी होता है, आपकी लाइफ में भी होता है। आपने numerlogy करा, किसी ने कुछ किया, कोई numerlogy करता है वो 3 नंबर से समझता है, जो vaastu करता है वो नॉर्थ ईस्ट से समझता है। और जिसका गुरु अच्छा होता है सारी होरोस्कोप के दोष खत्म हो जाते हैं। इसीलिए कहते हैं अगर आप अपना गुरु अच्छा करना चाहते हो, कोई भी गुरु हो, है ना, तो उसको थोड़ा सा भी रिगार्ड दोगे ना, आपका गुरु अच्छा होएगा, उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना। तो आप अपने गुरु अच्छे हो जाते हैं, जब भी हम मन से भी उनको thank you बोलते हैं ना, तो भी वो हमारा गुड कर्मा में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम तीनों को समझेंगे कि है क्या। तो अब हम साइंस, ये साइंस कुछ है या नहीं है, धर्म है कर्म है, बहुत समझाने, मतलब मैं आप लोगों को ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूंगी ताकि आप समझ पाए, ठीक है। जड़ की बात को समझेंगे इसके, तभी हम इसके कॉन्सिक्वेंसेस को समझ पाएंगे, ठीक है। हम एक शाब्दिक अर्थ को समझते हैं, कर्म। कर्म तो वो भी है जो हम करके आए हैं, कर्म तो वो भी है जो हम एवरीडे एक्शन कर रहे हैं, कर्म तो वो भी है जो हम कलेक्ट करके जाएंगे। लेकिन जो हम एक दो शाब्दिक अर्थ शब्द समझते हैं ना, कर्म एंड भाग्य, ये दोनों शाब्दिक शब्दों से भी अलग, इनके बहुत बड़े आंतरिक अर्थ है, ठीक है। बहुत सारी जर्नी मैंने ट्रांसफॉर्म होते देखी है। क्या आप लोग भी जानना चाहते हो ये रहस्य? चाहते हो कि हमारी जिंदगी में हम बिना उपाय करें हमारी जिंदगी बढ़िया हो जाए, हमें हर तरह के उपाय नहीं करने पड़े। क्या आपने कभी ये सोचा है कि हमारे बच्चे उपाय करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन उनके मन में फिर भी ज्यादा ईर्ष्या भाव नहीं है? कभी सोचा है आप लोगों ने ये बात? वो नहीं करते हैं ऐसे वाले उपाय, लेकिन वो क्या करते हैं, उनके अंदर बहुत कम ईर्ष्या भाव है किसी के लिए, क्योंकि वो बहुत प्रैक्टिकल है। जितना आप रिस्पॉन्सिबिलिटी से जुड़े रहते हो उतने आपके कर्मा कलेक्शन ज्यादा होते हैं। वो करते ही नहीं है, ठीक है, तो उनके थोड़े सा तो यही फर्क पड़ जाते हैं और they are very practical. जब हम इमोशनल लेवल पे, किसी सेलुलर लेवल पे रहते हैं तो हमारे कर्मा का ज्यादा कलेक्शन होता है। अब क्या है इसका रहस्य, थोड़ा सा समझेंगे। ज्योतिष हमारा सबसे पुराना रहस्य है, ठीक है। हमारे जो महाकाल थे, जो हमारे महाकाल से ईसा मसीह जी आए थे आज से 24,000 वर्ष पूर्व, तब से इसका वर्णन मिलता है। और अभी तक वर्ल्ड में जो हिंदुस्तान के जिस वेदा को भी सम्मान दिया गया, पता है आपको कौन सा है वो? कौन सा वेदा है हमारा? ऋग्वेद। सबसे पुरातन वेद माना गया है ऋग्वेद, मोस्ट एंशिएंट वेदा, ठीक है। इसका विवरण उसमें भी मिलता है, ऋग्वेद में हमारे ज्योतिष का विवरण मिलता है। और उसके बाद इसका यजुर्वेद में, अथर्ववेद में, तो मतलब ऐसे महाग्रंथों में इसका वर्णन मिलता है। और ज्योतिष मतलब, ज्योतिष को क्या बोलते हैं? वेदांग। वेदांग, वेदों के 6 अंग होते हैं, उसमें से एक महा अंग है ज्योतिष। तो आपने बहुत सारी जगह पे, बहुत सारे टाइटल्स पे देखा होगा ज्योतिष वेदांग, वो इसीलिए लिखा गया है, ठीक है। हमने जितनी भी क्लासेस मैनेज की है वो ऐसी की है कि जैसे कल अब राहु केतु से लोग डरते हैं तो उसकी मिस्टिक पावर की बात करेंगे, ठीक है। कैलेंडर की बात करते हैं ताकि आप छोटे छोटे चीजों में होरा को यूज करके कैसे इनकी पावर है उनको यूज करके, ताकि आप प्रैक्टिकली astrology को यूज कर पाए, ठीक है। स्वयं ज्योतिष जो है, मतलब हम इसमें शक कैसे करें? शक करने का कोई आधार तो होना चाहिए भाई। ज्योतिष जो है स्वयं ब्रह्मा जी से नहीं, परम ब्रह्मा जी से, परम ब्रह्मा जी से ब्रह्मा में दिव्य ज्ञान पे, दिव्य ज्ञान के बल पे उन्होंने किसकी स्थापना की थी? ब्रह्मांड की स्थापना। और उसी पे आधारित है जिसपे उन्होंने एक सृष्टि को कायम किया, जिसमें उन्होंने एक ऐसे ग्रंथ का निर्माण किया, ऐसी ज्ञान का निर्माण किया जिसे बोला जाता है ज्योति प्लस ईश, यानी कि ज्योतिष, यानी कि ईश्वर की ज्योति और और जिसमें एक व्यक्ति को बाहर से नहीं अंदर से देख के हम देख सकते हैं कि वो व्यक्ति की एक्चुअली स्थिति क्या है। किसी ने हमसे पूछा कि ये अरे आप कैसे हो, मैं अच्छा हूँ, लेकिन हमने ज्योतिष में उसको देखा यार इसका समय तो ठीक नहीं चल रहा, क्योंकि हम वो नहीं हैं जो दिखते हैं, हम वो हैं जो हमारा डेटा देता है। ठीक है, तो एक व्यक्ति का जो जीवन है किस पे आधारित होता है, उसके रिकॉर्ड्स पे। सबको same of date of birth, time of birth नहीं मिलता, मिलना चाहिए ना। एक ही घर में चोर भी पैदा होता है, एक ही घर में डॉक्टर भी पैदा होता है, पेरेंट्स तो सेम ही है, फिर क्यों? कहीं ना कहीं उनका अपना कोई ना कोई बर्डन, तो उसके कर्मों के आधार पर उसे डेट ऑफ बर्थ मिलती है, टाइम मिलता है। और जैसे हमारी घड़ी चलती है, जीवन की घड़ी भी वैसे ही चलती है। और जब जिस घड़ी पे हम पैदा होते हैं उस घड़ी का, उस घड़ी मतलब उस समय का जो डेटा होता है उसे बोलते हैं हम होरोस्कोप। हिंदी में हम बोलते हैं कुंडली। कुंडली इसलिए बोलते हैं, कुंडली बहुत पुरातन वर्ड है, बहुत पुराने समय से चला आ रहा है, और इसको एक कहते हैं, एक शब्द के मान सम्मान होता है, तो इसको हम बोलते हैं कुंडली, जिसमें विवरण होता है क्या, 5 9 प्लैनेट्स, जो आप बात करते हो 9 नंबर्स जो है वो 9 प्लैनेट्स को डिनोट करते हैं। 12 राशि उसमें करती है, 12 मतलब राशि का मतलब होता है जो उनकी नेचर होती है, जो 9 प्लैनेट्स के हाउसेज होते हैं, एंड 12 हाउसेज जो हमारी लाइफ को डिनोट, उसके आधार पर हम पूरा का पूरा जो है डेटा कैलकुलेट करते हैं और बता पाते हैं कि कौन से हमारे क्या हमें मिलना है, क्या नहीं मिलना, कौन सा लक फैक्टर है, कौन से अनलक फैक्टर है। मैं आपको हजारों केस ऐसे बता सकती हूँ जिसमें राजयोग बना हुआ और उन लोगों की बुरी हालत है, जिनका एजुकेशन का बहुत अच्छा है लेकिन बुरी हालत है। तो उसका भी होता है कि हमें वो चीज मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, उसके लिए बहुत होता है event calculations and time जो प्रिडिक्ट करते हैं उसका बहुत इंपॉर्टेंस। तो अब हम समझेंगे कि कैसे, अब हमें चार्ट मिल गया, सबको समझ आ गया, सब लोग अपने चार्ट्स बना सकते हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर पे अपनी डिटेल्स डालेंगे, उसके पास एक चार्ट बन के आता है, वो चार्ट जो होता है उसके अंदर उनका डेटा मिलता है जो उनके साथ में लाइफ लॉन्ग लिंक्ड करता है। वो उनका एक बेस है, एक रिफ्लेक्शन है। एक चार्ट देख के ही समझ में आ जाता है ऊपरी तौर पे कि इसके क्या क्या इसके लिंकेज है। ठीक है, तो अब हम समझेंगे कर्मा थ्योरी क्या होती है और ये कैसे लिंक होती है और हमारे चार्ट से ये कैसे लिंक है और कैसे इसे ठीक किया जा सकता है। समझ में आ रहा है सबको? मजा आ रहा है या नींद आ रही है? किस किस को मजा आ रहा है?
चलो ठीक है, इसकी हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन पहले हम इसकी बात करते हैं कि एक कर्मा क्या होता है, हमारी लाइफ से कैसे कनेक्ट है। थोड़ा सा बताने की कोशिश भी करूंगी आज। शायद सब लोगों ने महाभारत का सुना होगा। महाभारत दुनिया भर में कोविड में तो बहुत सारे लोगों ने देखी होगी महाभारत। तो उसमें एक बहुत अच्छा आपको लाइफ साइंस सुनने को मिलती है, जिसमें युधिष्ठिर जी का संवाद सुना होगा अपने यक्ष के साथ, जिसमें पूरा धर्म का विचरण है, पूरे जीवन का विचरण है। मौका मिला तो करेंगे, नहीं मिला तो कोई बात नहीं, फिर कभी करेंगे। तो अब कर्मा थ्योरी क्या कहती है कि हमारी लाइफ में जितनी भी प्रॉब्लम आती है, जितनी भी प्रॉब्लम आती है, ये बताती है कौन? Theory of karma. हालांकि इसको एक्सप्लेन करना is not possible, क्योंकि महापुरुषों ने, महात्माओं ने पूरा जीवन लगा दिया इस कर्मा थ्योरी कोर फिलोसफी को जानने के लिए, और वो अध्ययन करते हैं, उन्हीं के ज्ञान बल पे हमें आज उनकी ब्लेसिंग्स इतनी भी मिली हुई है। नहीं तो इस युग में इस चीज को फाइंड आउट करना is not a easy task. ठीक है, ये कर्मा थ्योरी किस फिलोसफी पे है? अगर हम धर्म की भी बात करते हैं तो इसका महाग्रंथ कौन सा है कर्मा थ्योरी का? गीता। ठीक है, भारतीय दर्शन, जिसमें कर्मा थ्योरी की बात की गई। क्या होती है कर्मा थ्योरी? कर्मा थ्योरी जो उसमें एक लैंग्वेज दी गई है, कर्मा थ्योरी से रिलेशनशिप, एक रिलेशनशिप होती है जो एक पर्सन का मेंटल, जरूरी नहीं है कि कोई आपको मारे पीटे तो ही बनेगा, फिजिकल एक्शन होता है जो कि उसने या तो पास्ट लाइफ में किया है या बहुत सारी लाइफ में किया। मीन्स कर्मा एक इंसान का किया हुआ एक ऐसा एक्शन है, जो एक ऐसी शीट है जो उसके ही द्वारा की गई है, फिजिकल की है, शारीरिक की है, मेंटली की है या इमोशनली की है, लेकिन इसका करने का लेवल अलग है, जो कॉन्टिन्यूस चलते रहते हैं, बिना जोड़ तोड़ के चलते रहते हैं, लेकिन जिनको तोड़ना भी हमारे बहुत सारा हाथ में है, जिनके कारण हम बहुत सारे ऋणानु बंधन में फंसे रहते हैं। ऋणानु बंधन क्या होते हैं? मुझे तेरे से लेना है, तुझे मुझसे लेना है। ठीक है, अगर तुम्हारी फैमिली में, आपके घर में कोई नई भी है और आपके घर से वो कुछ लेके गया है, तो आपको देने आएगा तो क्या आप नहीं लोगे?
भले आपसे कोई लेने आएगा तो आप उसको मना कर दोगे, भैया वो देने वाला नहीं है, वही देगा, हम नहीं देंगे। लेकिन अगर आपको कोई देने वाला आ जाएगा तो फट से ले लो। ऐसा ही होता है ना। तो जैसी साइंस है, वैसे जैसा हमारा जीवन है वैसी साइंस है। तो ये जो ऋणानु बंधन होते हैं जिनके आधार पर हमारे जीवन के अंदर, हमारे प्रेजेंट जीवन के अंदर क्या मिलता है हमें? दुख और पीड़ा, सोरो एंड सिन। मतलब दुख भी मिलता है और पीड़ा भी मिलता है। दुख और पीड़ा में बहुत फर्क होता है। दुख क्या होते हैं? जो थोड़े समय के लिए हुए चीजें चली गई, लेकिन पीड़ा क्या होती है? उन लोगों से पूछे जिनके जीवन के अंदर कोई ऐसा रिलेशनशिप जो बिना समय के लिए उनकी लाइफ से चला गया, that is called पीड़ा। तो ये सब क्यों होता है हमारे साथ? हमारे सबके दिमाग में ये शब्द हमेशा से चलता है। हम जितनी भी क्रियाएं करते हैं, जितनी भी चीजें करते हैं, कहीं ना कहीं हम क्या चाहते हैं? Total happiness. तो ये हमारे जन्मों के अकुमुलेटेड, इकट्ठे किए हुए कर्मास की डील होती है जो हमारे होरोस्कोप से भी रिफ्लेक्ट होती है। हमारी ये थ्योरी कहती है कि जो चीजें हमारी लाइफ में आती हैं वो हमारे कर्मा है, कर्मा से ही आती हैं। कोई भी व्यक्ति अपने जीवन की, कोई भी व्यक्ति अपने जीवन की मतलब पास्ट लाइफ के जीवन की चीजों को कैरी करेगा ही करेगा। कोई चीज चूज नहीं कर सकता। क्या कोई अपने पेरेंट्स चूज कर सकता है? चाइल्ड चूज कर सकता है? ठीक है, रिलेशन चूज कर सकता है? क्यों आपकी जिंदगी में कोई व्यक्ति आके आपके इतने करीब आ जाता है और फिर वही धोखा देके चला जाता है? क्यों? वो तो आप तो नहीं जानते उसको, कोई ना कोई कार्मिक बर्डन है ना। तो ये सब किए हुए हमारे ही डीप नोट्स हैं जो समय पे आते हैं और हमारे ही किए हुए एक्शंस होते हैं। और हमारी तीन तरह से आते, तीन तरह से आते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछूंगी, देखते हैं कौन इसका आंसर देगा। कभी दिल में आया है कि कोई व्यक्ति किसी सेलिब्रिटी के घर में क्यों जन्म लेता है? एक छोटे से बच्चे ने क्या ऐसा कर्म किया है और एक कोई व्यक्ति ऐसे उसमें क्यों पैदा हुआ है बहुत छोटे से परिवार में? और ये भी बात कोई स्टैंडर्ड ऑफ जजमेंट नहीं है कि एक छोटा परिवार में पैदा होने वाला व्यक्ति किसी बड़े लेवल पे नहीं पहुंच सकता, या कोई बड़े लेवल पे पैदा होने वाला व्यक्ति जरूरी नहीं है कि अपने जीवन के अंदर हमेशा राइजिंग सन ही रहे। ऐसा होता है ना? इसका आंसर सोच के रखना, अभी आप लोगों से ही लेंगे, ठीक है। तो जो ये कर्म और दुख और पीड़ा हमारे जीवन के अंदर आते हैं ड्यू टू कर्मा, कौन से कर्मा? छोटे बच्चे ने तो कोई कर्म ही नहीं करे, ठीक है, इसका भी जवाब दूंगी आज। हमारे जीवन में कर्मा आते हैं तीन तरह से, ठीक है, आदि देविक, देविक, देहिक और भौतिक कर्म, तीन तरह से हमारे कर्म आते हैं। आदि देविक क्या होते हैं? सॉरो ऑफ माइंड, जिसमें हमारी चिंता होती है, फियर होता है, दुश्मनी होती है। इसको लेके हमें इतनी तरह की चीजें आती हैं, हमें हमेशा चिंता लगी रहती है। हमारी होरोस्कोप में सारे रिफ्लेक्ट होते हैं। जब हम होरोस्कोप पढ़ते हैं तो आपको समझ में आ जाता है कि जब कहते हैं दृष्टि आ रही है तो फिर थोड़ा सा उससे पीड़ा आती है। अगर उसके साथ कोई नेगेटिव प्लेनेट बैठा होता है, आज मैं आपको होरोस्कोप से भी सिखाऊंगी, तो वो बहुत आपको तंग करता है। ठीक है, अब इनका परमानेंट उपाय, पहले जमाने में अष्टांग योग को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती थी, आज तो अष्टांग योग हर व्यक्ति नहीं कर सकता, लेकिन प्राणायाम, डीप ब्रीदिंग और मेडिटेशन आपके इन सारे के सारे चीजों को ठीक कर देती है। डिप्रेशन, एंजाइटी, जितनी भी होने वाले ये सारी चीजें हैं जो आपके जीवन में रिफ्लेक्ट होती है, they can also each and everything cure by doing this thing. जब मैं अपनी क्लास में रीडिंग कराती हूँ या अपनी कोई क्लास लेती हूँ, मैं सबको बोलती हूँ कुछ भी करो पहले डीप ब्रीदिंग करो, ताकि आपके खुद के अपने थॉट सेटल हो जाए। अगर कोई भी व्यक्ति इस तरह की चीजों से गुजर रहा है, आदि देविक चीजों से गुजर रहा है, कोई भी मेंटल है, कुछ भी इस तरह की चीजें है, कोई भी फियर है, कोई भी डर है, आप इसकी प्रैक्टिस करते हो, 100% ये आपका क्योर हो जाता है, 100%। ठीक है, अब दूसरे आते हैं आदि देविक देहिक। देहिक क्या होते हैं? शरीर की फिजिकल पीड़ा, एक्सीडेंट्स होना, बॉडी पेन्स होना और एडिक्शन। आदि देविक पहला था, ये आदि देहिक, देहिक मतलब देह मतलब शरीर। बहुत सारे लोगों के एडिक्शन नहीं छूटेंगे, देखे होंगे बहुत सारे लाइफ में लोग उपाय करते करते चले गए और उपाय करते रहते बेचारे नहीं होते। ये किससे ठीक होते हैं? ठीक है, बहुत सारे लोगों के अंदर जो देह पे आते हैं यानी शरीर पे आते हैं, वो भी ठीक हो सकते हैं 70 से 80%, लेकिन उनका सोल्यूशन क्या है? उनका सोल्यूशन है ऑटो सजेशंस देना। ऑटो सजेशंस देना, उनके अंदर जो पूर्व उनके माइंड में बैठी हुई चीजें हैं उन्हें रिलीज करना, ठीक है। और ये जो रिलीज होते हैं ये होते हैं सॉफ्ट सेल्फ फ्री will say. Free will क्या होती है मैं भी आपको बताऊंगी। फ्री will वो होती है जो हमारे हाथ में किए हुए हमारे कर्म होते हैं, जिसके लिए हम खुद जिम्मेदार हैं, हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। हर एक वो एक्शन जिसमें मेरा खुद का रोल है उसे हम बोलते हैं फ्री will. तो कौन से कर्मा होते हैं उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे। तो एक सेल्फ फ्री will एक ऐसा कर्मा है, एक बहुत बड़ा ऐसा कर्मा है जो आपके कितने कर्मा को काटता है। जैसे कोई ड्रिंक नहीं करता और आपको कोई कहता है ड्रिंक कर लो, या कोई आप ऐसा काम नहीं करते जो आप नहीं चाहते लेकिन सामने वाला कह रहा है आपसे कर लो, तो वो तो आपकी विल है ना, आपको कोई गोली मार देगा क्या? कुछ आपने दूसरों के अंडर रह के अपना कर्म किया है, वो उसका कोई भी आपके पास कलेक्शन नहीं आता। अगर कोई ऑफिस में वर्किंग कर रहा है, कोई कहीं और वर्किंग कर रहा है, जो अपने कर्म के भलीभूत ना होकर दूसरे के कर्मों के आधार पर कर रहा है, उसका कोई नहीं आता। जैसे गीता में कहा था कर्म प्रधान है, वहां पर बात थी धर्म की, वहां पर बात रिश्तों की नहीं थी, इसीलिए वहां पर किसको अपनाया गया, कर्म को अपनाया गया। तो जब आप किसी सेक्टर में कर्म करते हो वो आपकी फ्री will नहीं होती। फ्री will क्या होती है? आपकी लाइफ के अपने लिए हुए एक्शंस। अभी हम फ्री will की बात करें, ठीक है। तो ये कैसे ठीक हो सकते हैं? ये सेल्फ सजेशन से ठीक हो जाते हैं, ऑटो सजेशन से ठीक हो जाते हैं, और ये ठीक हो जाते हैं आपकी स्ट्रॉन्ग will say, ठीक है। तीसरा आता है आदि भौतिक कर्मा। अब ये क्या है? ये नेचुरल कैलामिटी से होते हैं। आपने बहुत सारे लोग सुने होंगे कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं, धार्मिक स्थल पे गए वहीं पर डेथ हो गई, कहीं पर बाढ़ आ गई, कहीं पर बहुत अच्छी जगह में लोग रहते हैं और सब कुछ खत्म हो गया। क्यों हुआ ऐसा? Because they have carried that आदि भौतिक कर्मा। तो इसका बहुत ज्यादा रिडम्पशन नहीं होता है, थोड़ा बहुत होता है अगर आप अपने फ्री will karmas करते हो। वो फ्री will karmas क्या है उसके हम बात करें। और एक हमारी बॉडी के अंदर जो बहुत लेवल, बहुत सूक्ष्म लेवल पे बोलूं या बड़े लेवल पे बोलूं, जो एपिडर्मिक लेयर्स पे बहुत ऐसे स्किन वाले इश्यूज आते हैं जो कि ट्रीट नहीं हो पाते, वो भी आपके आदि भौतिक कर्मा में ही आते, ठीक है, जो ऑर्गन बेसिस पे आते हैं। तो ये जीवन जो होता है ना, ये हमारा रनालू वेस्ट पे है, मतलब जिससे हमने ऋण लिया है, हिंदी में बोले तो और इंग्लिश में बोले तो हमारे डेप्थ बेसिस पे रहता है लेना देना, जिसके कारण हमें सुख मिलते हैं। कोई भी कर्मा अनलिस्टेड नहीं होता। It says Gita, it says Darshan Shastra, it says Jyotish also. लिखा हुआ कभी नहीं भरा जाता, आपको भरना ही पड़ता है, आप उसको काट सकते हो तपोबल के द्वारा। ठीक है, तो जो भी आप कर्मा करोगे वो आपके पास डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे, चाहे आप जितनी मर्जी कुछ भी कर लो। कोई भी चीज, नथिंग, कोई anything is linked with anything. ठीक है, गीता में भी क्या कहा है, कर्म कर, फल की इच्छा मत कर। क्यों मत कर? मैंने कर्म किया तो मैं फल की इच्छा क्यों नहीं करूं? उसके डेप्थ मीनिंग को समझो। कर्म करना तेरे हाथ में है, वो तेरा कर्तव्य है, लेकिन उसका फल पाना तेरा कर्तव्य नहीं है। उसका फल तुझे 100% नहीं 1000% मिलेगा। कहाँ मिल जाए तुझे, तुम्हें नहीं पता। You people all are doing the very good karmas in other places. Somehow you say कि I am facing all these things, but you never know कि आप कितनी जगह बच जाते हो। ठीक है, तो गहराई में अर्थ समझो तो वो कर्मा आपके पास डेफिनेटली बहुत सारी परसेंटेज के अंदर आता है। उसका बेनिफिट कब आता है या कहां पर कितने परसेंट आता है, when you facing the दृढ़ कर्मा, अदृढ़ कर्मा, जो कि बहुत प्रॉब्लम करते हैं, उसकी इंटेंसिटी को भी वो कम करते हैं, उसकी भी बात अब हम करेंगे। ठीक है, आपसे मैं पूछती हूँ, आपने बहुत आदि कालों से देखा है कि आप भी बहुत बहुत क्रिया करते हो, कोई ना कोई भगवान को मानते हो, कोई ना कोई पूजा करते हो, किसी ना किसी को याद करते हो, कोई कोई पाठ करते हो, कहीं ना कहीं धार्मिक स्थान पे जाते हो, बहुत धार्मिक आस्था है। और हमारा we are proud कि we are Indians, हम लोग बहुत ज्यादा आस्था विश्वास रखते हैं, इतना दान भी करते हैं, बहुत धार्मिक प्लेसेस में भी करते हैं। आखिर क्यों?
जी मैडम जी,
हाँ जी, क्यों करते हैं, क्यों करते हैं?
बोलिए ना।
सब लोग जाते हैं, हमारे पुरुषोत्तम जी जाते हैं, जाते रहते हैं।
आनंद मैडम, हमको तो आनंद मिलता है प्रभु की शरण में, इसलिए जाते हैं।
वही परमानंद है, वही ज्योतिष की भी एक बहुत बड़ी रेमेडी है,
हम्म, अच्छा।
जहां से द्वार खुलते हैं और जहां से आपके बहुत सारे कर्मा रिडीम होते हैं।
हम्म।
आप कोई ना कोई जो चीजें करते हो, क्यों करते हो? वो इसीलिए करते हो, आपको पता है कि मेरे को इससे करने से मेरे जीवन में परिवर्तन आएगा, इसीलिए करते हो या नहीं करते हो?
बिल्कुल।
कहीं भी प्रॉब्लम में और वाक्य में ही आता है। ठीक है, तो जब भाग्य फिक्स है, इनका करने का क्या फायदा है? और क्या लगता है कि कुछ मेहनत करेंगे और मेहनत करेंगे तो भाग्य बदलेगा, ये भी बात है। ठीक है, तो मेहनत मीन्स डूइंग कर्मा, वो भी कर्मा है, लेकिन और एक शब्द भी कर्मा है जो हम लोग करते हैं। ऐसे प्रेजेंट कर्मा का पार्ट नहीं दिखता वो आपको एक्शन, लेकिन जो भी आप एक्शन करते हो इस तरह के, ठीक है, वो भी एक कर्मा ही है। और आपके कर्मा करने से, कौन से वाले कर्मा करने से, इस तरह के कर्मा करने से, दर्शन पाठ, दर्शन, अभ्यास, अध्याय, मंदिर जाना, परम स्थानों में जाना, तीर्थ स्थानों में जाना, उससे आपके रहे हुए, आपके नहीं आपकी रिलेटेड जितने भी लोग होते हैं उनसे, उनको भी उससे बेनिफिट मिलता है। ठीक है, भगवत गीता में आपने, वो भागवत में आपने पढ़ा होगा, ये कर्म करोगे तो स्वर्ग जाओगे, ये कर्म करोगे तो नरक जाओगे। अरे मरने के बाद स्वर्ग नरक किसने देखा, लेकिन उसकी अनुभूति तो आज के जमाने पे यही हो जाती है। जब हमें किसी अपने चीज में कष्ट आता है तो क्या हमें नरक का अनुभव नहीं होता है वहां पर? और जब चीजें अच्छी होती है तो हमें सुख का अनुभव भी होता है। तो हमारी कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ चलती ही रहती है। ठीक है, तो प्रॉब्लम्स हर सेक्टर में, किसी को किसी सेक्टर में, किसी को किसी सेक्टर में आती है। तो लेकिन एक तरफ हमारे को प्रॉब्लम्स आती है, दूसरी तरफ हमें खुशियां आती है, तो हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझते हैं। भाग्य और प्रॉब्लम दोनों ही हमें कंटिन्यूटी लाइफ में चलती रहती है, लेकिन इन दोनों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इसका हम सोल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। दो ही चीजों का सोल्यूशन, दो ही चीजों से इसका सोल्यूशन मिलता है, वो शास्त्रों में लिखा है, that is धर्म और दूसरा ज्योतिष। एक्चुअली ज्योतिष is the part of dharma, actually dharma is the part of Jyotish. ठीक है, ज्योतिष, if you read the Jyotish you can make the karma और you can break the karma. ठीक है, तो धर्म और ज्योतिष इसकी व्याख्या पढ़े तो पता चलता है एक व्यक्ति अपने कर्म को कैसे प्राप्त करके, साधना करके, कैसे अपने समाधि तक धारण कर सकता। ठीक है, तो अब हम इन कर्मों की बात करेंगे कि कौन से कर्मा हम कैटेगराइज कैसे लेके आते हैं और उन कर्मा के क्या उपाय हैं और वो हमारे होरोस्कोप में कैसे रिफ्लेक्ट होते हैं, किसी के भी होरोस्कोप में वो कैसे रिफ्लेक्ट होती है। ठीक है, तो कितनी तरह के कर्मास होते हैं, इसकी बात हमें हमारे होरोस्कोप में जब हम उन कर्मास को देखते हैं तो हम उनको सॉल्यूशंस करते हैं रेमेडीज के थ्रू। और कुछ ऐसे कर्मास होते हैं उनकी भी करनी रेमेडीज ही पड़ती है। अगर आप रेमेडीज या उसको काटते नहीं हो उसका, तब से क्या होता है, चीजों को तपाया जाता है, काटा जाता है। अगर आप नहीं करते तो फिर वो आपको कैरी बर्डन फिर से पता नहीं कितने बर तक करता है। ठीक है, तो जब शास्त्र लिखे गए थे, जब ये चीजें लिखी गई थी, तो क्या था, वैदिक विजडम था उस टाइम।
उस टाइम ब्लेसिंग्स ऑफ गुरु था, हर कोई व्यक्ति गुरु की ब्लेसिंग्स लेता था। कहते हैं जो गुरु को सम्मान देता था, गुरु के साथ रहता था, गुरु उसकी प्रॉब्लम को अपने अंदर संभाल लेते थे और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी। वो आज भी होती है। आप बहुत सारे लोग आज भी बहुत गुरुओं को मानते हो और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है। कहते हैं ना हमने गुरु धारण किया हुआ है। जिनकी लाइफ में ज्यादा प्रॉब्लम होती है, जब वो किसी गुरु का नाम धारण करते हैं तो क्यों सॉल्व हो जाती है। और ज्योतिष क्या है? ज्योतिष गुरु है, इस ब्रह्मांड के गुरु है वो, ठीक है। तो अपने आप ही ब्लेसिंग आने लगती है। तो हमारा तभी गुरु योग को ज्योतिष में भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया जाता है। इसीलिए जुपिटर प्लेनेट को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। सबसे बड़ा प्लेनेट होता है, सबसे ब्लेस्ड प्लेनेट होता है। होरोस्कोप में भी ये 12 स्थानों में से, 12th houses में से ये आपके 5 हाउसेस को गवर्न करता है। तो जो horoscope and karma, how will we read our karma and horoscope through the horoscope. तो हमारे होरोस्कोप में जो लगन चार्ट होता है, जो आप बेसिक चार्ट बनाते हैं, सबको पता है या मैं बना के बता दूं? चलो अभी तो नहीं पता हरजिंदर कौर को नहीं, मैं आपको अभी बता देती हूँ। एक अभी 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 का ही बना के दिखा दूँ, थोड़ा सा एक बार समझ लेते हैं और फिर मैं आपको बता दूँ, ठीक है। हमारे होरोस्कोप में एक लगन चार्ट होता है, मतलब जो हम एक हाउसेस बनाते हैं, कोई भी हम रिफ्लेक्ट करेंगे, जैसे मैं अगर अभी का होरोस्कोप बनाऊंगी तो एक डाटा आपके पास आएगा, उसमें 12 हाउसेज आएंगे, उसमें कहीं कहीं प्लैनेट्स लिखे हुए आएंगे। वो होता है डाटा जो सेंटर से स्टार्ट होता है 12th houses में। मैं देखती हूँ अभी, अभी देखती हूँ, अभी बता देखो एक मिनट में देख मिला तो ये तो मैं आपको अभी का बना के भी दिखा दूंगी। अभी का किसी बच्चे का जन्म होगा, अभी दिखाती हूँ आपको बना के, अभी बना के दिखा, ठीक है। तो हमारे होरोस्कोप में एक लगन चार्ट होता है और उसके बाद में डिविजनल चार्ट्स होते हैं, बहुत सारे डिविजनल चार्ट्स होते हैं। डिविजनल चार्ट्स क्या होते हैं? उन्हीं का सूक्ष्म रूप होता है, उन्हीं का माइक्रो लेवल पे एग्जामिनेशन जब हम करते हैं तो हम डिविजनल चार्ट्स को स्टडी करते हैं। हर चीज के लिए अलग अलग डिविजनल चार्ट हम यूज करते हैं। जो हमारा कोर्स भी है, इसमें भी जो हमने आज अभी जो कोर्स 4 महीने का प्लान किया है, जो कि हमारा बेसिक, एडवांस एंड प्रोफेशनल है, जिसपे आप माइक्रो लेवल तक प्रॉब्लम्स को पढ़ के सोल्यूशंस दो।
तो वो उसके अंदर हमारा रिफ्लेक्शन होता है, लेकिन लगन चार्ट से ही हमारे कर्मास हमको पता चल जाते हैं। तो हमारे तीन टाइप के कर्मास होते हैं, जिसको हम बोलते हैं संचित कर्मा, प्रारब्ध कर्मा एंड क्रियामान कर्म। संचित कर्मा, प्रारब्ध कर्मा एंड क्रियामान कर्मा। मैं अभी आपको ड्रॉ करके भी बताऊंगी, टेंशन ना हो, ठीक है। अब संचित कर्मा कौन से होते हैं? Every action, every karma A to Z पूर्व जन्मों के कर्म, it may be positive और it may be negative also. तो ये रिफ्लेक्ट होते हैं हमारे होरोस्कोप के पंचम भाव से। पांचवा भाव जो होता है हमारे होरोस्कोप का, वो शो करता है आपके संचित कर्मा, जो आपके पूर्व जन्मों से आपको अच्छा या खराब मिला है, जहां पर आप पितृदोष को भी देखते हो। अगर किसी का पंचम भाव में गुरु बैठा है तो वो बहुत ब्लेस्ड होता है, उसने बहुत पुण्य किए होते हैं, वो लोग ज्योतिष में भी आते हैं। आपको पंचम भाव में सैटर्न बैठा मिलता है, मतलब कि मैलेफिक प्लैनेट्स मिलते हैं, तो आपको उससे रिलेटेड सफरिंग्स को करना पड़ता है। लेकिन इन संचित प्लैनेट, संचित जो भाव होता है, जो ये संचित कर्मा होता है, हाँ, भाव एंड हाउस are same, अभी मैं अभी बनाती हूँ, ठीक है। तो ये जो संचित कर्मास होते हैं हमारे, ये जो पंचम भाव से रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, इसका एक पार्ट कट कर दिया जाता है और वो हमें डिलीवर किया जाता है चाइल्डहुड में। संचित पार्ट का एक पार्ट हमें चाइल्डहुड में मिलता है, मतलब हमें बचपन में मिलता है, हमें किस प्रकार के परिवार में जन्म हुआ, कैसा हमें बचपन मिलेगा, कैसा हमें पेरेंट्स मिलेंगे, कैसी हमारी अपब्रिंगिंग होगी, कैसे हमारे छोटे भाई बहन मिलेंगे, क्या मेरा लाइफ टफ रहेगा या मेरा लाइफ जो है, मेरा लाइफ कैसा रहेगा। और ये सारा इसका एक पार्ट जो which is not in your hand, ये सेकंड हाउस में चला जाता है। पंचम हाउस के अच्छे या बुरे कर्मों को आप बहुत अच्छे से उपाय कर सकते हो। इसके उपाय कैसे करते हैं हम? इसके उपाय करते हैं, इसके लिए मंत्रों का जाप, इसके लिए किया जाता है भक्ति योग। तीन तरह के योग रहते हैं हमारे कर्मों के, जैसे तीन कर्म है ऐसे ही हमारे तीन कर्म भी रहते हैं। भक्ति योग, भक्ति योग मंत्रों का जाप आप करते हो तो आपके पूरे कर्म जो है रिफ्लेक्ट, आपके पूरे कर्म ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, आपके बुरे कर्म समाप्त हो जाते हैं और आपके अच्छे कर्म पैदा होने लगते हैं। मैंने दो दिन पहले किसी मेंटोर की बात सुनी, उसने बोला कि ज्योतिष जो है फीमेल्स के लिए नहीं है। मैं आपसे पूछती हूँ, क्यों नहीं है फीमेल्स के लिए? फीमेल्स हो या मेल हो, क्या फर्क पड़ता है? मैंने एक बहुत बड़े ज्योतिषाचार्य जो कि जिनको की वर्ल्ड में नाम मिला है, इंडिया का मैं नाम नहीं ले रही, उनकी माता इतनी अच्छी थी ज्योतिष में, उनके संस्कार उनके अंदर आए, तब वो बहुत अच्छे वर्ल्ड फेमस ज्योतिषाचार्य बने और इंडिया के नंबर 1 ज्योतिषाचार्य हैं। और अगर हमारे जैन धर्म में भी देखो तो त्रिशला जो माता के संस्कार है बच्चे में आते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि फीमेल्स को जरूर पढ़ना चाहिए? आज से 500 साल पहले भी इस विद्या को गुप्त रखा जाता था, लेकिन ज्योतिष पहले क्या बात बोलती है, समय देश काल पात्र। क्या फीमेल्स करके ज्यादा अच्छा नहीं कर पाएंगी? वो तो ज्यादा अच्छा कर पाएंगी। आज हमारे पास लड़कियां आती हैं, फीमेल्स कहती हैं हमें बेबी पैदा नहीं करना। मैं आपको चैलेंज के साथ कहती हूँ, जब फिफ्थ हाउस, जब पहला बेबी पैदा होता है ना, आपकी किस्मत चेंज होती है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के ऐसे एक्सपीरियंस रहे होंगे कि जब उनके घर में उनका बच्चा पैदा हुआ होगा, भाग्य लेके आया होगा। उनको आज चाइल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी एक बर्डन लगता है। जब वो इस साइंस को समझ जाएंगे कि मैं जो कर्म नहीं भी लेके आया, मैंने मेरा बेबी पैदा किया है, वो मेरा पांचवें हाउस को एक्टिव कर रहा है। Child birth is not a responsibility, it's a beautification. मैं मेरे दूसरे के कर्म से भी अपने जीवन को संवार सकती हूँ, और ऐसे बहुत बार हुआ है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। मेल या फीमेल से फर्क नहीं पड़ता। और अगर एक फीमेल पढ़ती है, मेल तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, मेल पढ़ो फीमेल पढ़ो, बात यह है कि उस एजुकेशन का अवेयरनेस, उसके वैल्यू, वो चाहे मेल हो फीमेल हो, दोनों को करनी चाहिए। और मुझे लगता है कि आज हम फीमेल एम्पावरमेंट की बात करते हैं, अगर फीमेल इस एजुकेशन को लेती है तो वो अपने घर को और परिवार को बहुत अच्छे से संभाल सकती है, और वो आने वाले टाइम में अपने लिए, अपने देश के लिए बहुत अच्छे, अपने संस्कारों को चेंज करके, अपने स्वभाव को चेंज करके, अपने एनवायरनमेंट को चेंज करके एक नया हमारे देश को भी हीरे दे सकती है। यस और नो? आज बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं मैडम बेबी नहीं करना। क्यों नहीं करना, है ना? तो ये चीजें, तो सेकंड तरह की चीजें आती है, मैं आपको एक बना के दिखाती हूँ। सेकंड तरह के जो हमारे कर्म आते हैं, that is प्रारब्ध। प्रारब्ध वो है जिसे हमें भोगना ही भोगना है, लेकिन प्रारब्ध में भी टाइप्स ऑफ कर्मास हैं। कौन से प्रारब्ध हमारे कट हो सकते हैं और कौन से प्रारब्ध हमारे कट नहीं हो सकते।
ठीक है, उन प्रारब्ध की, और वो हमारे होरोस्कोप से कहाँ से रिफ्लेक्ट होंगे वो मैं आपको बताती हूँ। पुरुषोत्तम जी कोर्स के बारे में बताऊं क्या बीच में पहले, ताकि
जी जी मैडम जी।
एक बार कोर्स तो कर दे रिफ्लेक्ट।
हाँ देखिए, जो कोर्स आ रहा है हमारा, वो कोर्स आ रहा है आपका 4 महीने का। मैडम पीडीएफ आप ओपन कर लोगे?
आप कर सकते हैं क्या सर?
कर देंगे।
शायद अंदर मैं आपको भेज
जी मैडम प्लीज आप बताएं कंटेंट। देखिए हम क्या क्या सीखने वाले हैं, सबसे पहले आप वो बात कर लेते हैं। ये 4 मंथ का एक्सक्लूसिव कोर्स है जो कि प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजिस्ट के नाम से लॉन्च किया गया है।
ताकि वो
इसके अंदर 4 लेवल्स हैं, right madam?
Yes yes,
level 1 में हम क्या क्या सीखने वाले हैं मैडम बताइए प्लीज।
ये हमारा पूरा का पूरा कोर्स है। ये पूरे वो लोग जो पूरी अपनी ज्योतिष को जानना चाहते हैं, अपना जीवन बदलना चाहते हैं, जिन्हें ज्योतिष से प्यार है तो सीखना तो चाहते हैं लेकिन उनकी समझ में नहीं आता, उन लोगों के लिए है। और दूसरा, अगर वो कल को अपना प्रोफेशन भी बनाना चाहते हैं तो वो इससे अपना प्रोफेशन बना सकते हैं। इसमें हमारे पूरे के पूरे लेवल्स रहेंगे। पहले लेवल्स में, क्योंकि नीचे से मैसेज आ रहा था मैडम सिलेबस बता दो, तो पहले लेवल में हमारा history and purpose of astrology क्या है, इसका कारण और उसकी हिस्ट्री क्या है, वैदिक अप्रोच क्या है, कर्मा एंड astrology, ज्योतिष के कितने डिवीजन है, ज्योतिष फलित ज्योतिष, सोल्यूशन पार्ट, ये सारा हम बताएंगे इसके अंदर। What is astrology, इसका सिलेबस बहुत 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 बड़ा है, शायद थोड़े से शब्दों में ही मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि अभी आप देखेंगे तो इसका सिलेबस ही शायद 16 पेजेस का है। तो astrology क्या है, क्या ये साइंटिफिक है या नहीं, एस्ट्रोनॉमी क्या है, एस्ट्रोलॉजर्स कौन होते हैं, कैसे ये काम करते हैं, astrology साइंस के साथ कैसे काम करती है और उसका नेचर क्या है, वो सब हम बात करेंगे। ह्यूमन बीइंग और सोलर सिस्टम पे बात करेंगे। गर्भ ज्योतिष की बात करेंगे कि बच्चा जब 9 मंथ से ही उसका प्लैनेट्स का स्टार्टिंग हो जाती है, कैसे प्लैनेट्स उसकी लाइफ को इन्फ्लुएंस करते हैं। वैदिक कैलेंडर की बात करेंगे कि कैसे वैदिक एनर्जीज हमारे जीवन के अंदर आती है। पंचांग की पावर क्या है, तिथि क्या होती है, नक्षत्र क्या होती है, वर्ष क्या होता है, योगा क्या होता है, करण क्या होता है, ये सब के सब की हम बात करेंगे। और उसके बाद हमारा रहेगा होरोस्कोप क्या होता है और होरोस्कोप कैसे बनती है। सेकंड लेवल पे हम प्लैनेट्स की बात करेंगे, क्योंकि astrology के जो 4 टूल्स हैं, 9 प्लैनेट्स, 12 हाउसेस और 12 राशियां। तो ये प्लैनेट्स क्या होते हैं, इनके कलर्स क्या है, relation, profession, stones, metal and direction. फिर इनके किससे दोस्ती है, जो इनकी 6 फोल्ड एनर्जी है उसके बारे में बात करेंगे।
फ्रेंडशिप, एग्जॉल्टेड, डबलेटेड, मूल त्रिकोण, ओन हाउस, ग्रहों की अवस्था क्या है, कैसे कहाँ पर ग्रह हमें इफेक्ट नहीं देते, डिग्रीज क्या है, कौन से प्लेनेट अस्त होता है, वक्री होता है, रेट्रोगेट होता है, मैलेफिक एंड बेलेफिक प्लेनेट की परिभाषा क्या होती है, लाइफ में कैसे असर करते हैं, ग्रहों के वर्ण क्या है, इनकी हम बात करेंगे। लेवल 2 में ही हम बात करेंगे राशि की, 12 राशियां कैसे काम करती हैं और इनका क्या एक सीक्वेंस रहता है, क्या इनके एट्रीब्यूट्स रहते हैं, पूरी की पूरी 12 राशियों की, इनकी degree, concept, directions, professions, sign और बेरन साइन कौन से होते हैं, फिक्स, मूवेबल, डुअल साइन कैसे होते हैं। मतलब यहाँ पर बहुत जबरदस्त रोल आता है जब आप एडवांस astrology करते हो कि आपके धन भाव में क्या फिक्स है या फिर आपके पास मूवेबल है, उन सब की हम बात करेंगे। Energies of and synchronization of sign की बात करेंगे, नक्षत्र की बात करेंगे इस वाले सेकंड में। लेवल 2 में ही हमारे 27 नक्षत्रास हमारी बॉडी में कैसे इफेक्ट करते हैं, गंडमूल नक्षत्रास की बात करेंगे, ये हमारी लाइफ में कैसे इम्पैक्ट करते हैं उसकी बात करेंगे, और लाइफ में और सोल्यूशन पे नेम की बात करेंगे। यहाँ पर हम मून साइन के अलावा नक्षत्र लेवल्स पे जाके भी बात करेंगे, तो आपको नेमिंग भी यहाँ सिखाई जाएगी। लेवल 2 में ही 12 हाउसेज एंड their attribute, त्रिकोण भाव, धर्म भाव, अर्थ भाव, मोक्ष, कामा, केंद्र भाव, उपचय भाव, पनफर भाव, त्रिशायादाय भाव, 12 लगन और इनके कॉम्बिनेशन, 12 लगन के हर एक लगन के अंदर हर एक घर के लिए बाधक मारक सब अलग होते हैं, वो सब आपको पढ़ाया जाएगा। कौन से हाउसेस एक लगन के लिए अच्छा है, कौन सा हाउसेस उसके लिए मारक है, कौन सा हाउस उसके लिए ऑब्स्टेकल है, वो सब कराएंगे। योगास एंड ऑब्स्टेकल सारे बताए जाएंगे। सेकंड वाले लेवल में ही आपको सारे के सारे लगन की डीप स्टडीज होगी कि एक लगन कैसे आपके जीवन में वर्क करता है, एरीज से लेकर पाइसिस तक। लेवल 3 में हम जाएंगे कि प्लैनेट्स जब वेरियस साइन में रहते हैं तो वो क्या योगास बनाते हैं, राजयोग, गज केसरी योग, इनके डिटेल में बात करेंगे कि एक प्लेनेट भी आपको राजयोग दे सकता है, कैसे देता है, कब देता है, कहाँ देता है, उसकी बात करेंगे। केदार योग, पंच महापुरुष राजयोग, रुचक योग क्या होता है, भद्र योग क्या होता है, हंसा योग क्या होता है, मालव्य योग क्या होता है, शास्त्र योग क्या होता है, महाराजा योग क्या होता है, मला योग क्या होता है, पक्षी योग, कमल योग, केंद्र योग, पर्वत योग, लक्ष्मी योग, लग्नादि योग, और कब आपको वेल्थ मिल सकती है लॉस के यहाँ से, या सडन अनएक्सपेक्टेड वेल्थ आपको कब मिल सकती है। ठीक है, वेरियस साइन के अंदर हम अब बात करेंगे प्लैनेट्स की कि कहाँ जाके ये दोषास बनाते हैं, क्या इनका कॉम्बिनेशन रहता है, यहाँ सारा पितृदोष, काल सर्प दोष, शनि की ढैया और ये कैसे काम करती है। Planet yoga for pending karmas, कैसे हमें हमारे कौन से ऐसे हाउसेज हैं और कौन से ऐसे प्लैनेट हैं जहां पर उनके बैठने से बहुत सारे हमारे पेंडिंग कर्मास को हमें कैसे देख सकते हैं। राजयोगास क्या होते हैं, विपरीत राजयोगास क्या होते हैं, हर्ष योग क्या है, सरल योग क्या है, विमल योग क्या है, विपरीत राजयोग क्या है, दरिद्र योग क्या है, दशा सिस्टम क्या है। दशा system is very long subject और बहुत बड़ा सब्जेक्ट है।
कि आपकी दशा क्या है और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, महादशा कॉन्सेप्ट क्या है, आपको राहु में मार्स की दशा चलेगी तो क्या होगा, मार्स में राहु की दशा चलेगी तो क्या होगा, एडी एंड पीडी को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे और कौन सी दशाएं आपको इफेक्ट करेंगी वो पढ़ेंगे हम, और ट्रांजिट्स पढ़ेंगे, कौन सी दशा आपके लिए बेनिफिट रहेगी, ट्रबलसम रहेगी। हम ट्रांजिट की थ्योरी, प्रिडिक्शंस सब कुछ पढ़ेंगे अलोंग विद the महादशा, अंतरदशा एंड ट्रांजिट के साथ, और concept of pace theory, placement, aspect and conjunction, ये सारे के सारा हमें रहेगा। लेवल 4 में बहुत एडवांस में जहां हम डिविजनल चार्ट्स को यूज करके प्रिडिक्शंस को करेंगे, which is called हमारी प्रोफेशनल astrology, जहां पर मैरिज astrology है जिसमें हम सारी की सारी मैरिज पे बात करेंगे कि इनका मैरिज लाइफ किस तरह की रहेगी, डायग्नोज करना उसको, 7th house की पूरी डिटेलिंग कारकास की रहेगी, योगा फॉर मैरिड लाइफ, कब शादी होगी कब नहीं होगी, या संन्यास योगा है, अगले को किसी को करनी है या नहीं करनी, डिले है क्या, और आपको किसका आपको स्पाउस कहाँ से मिलेगा, कैसा मिलेगा, पूरी की पूरी मैरिज astrology का पूरा पार्ट कवर किया जाएगा। Love affairs, yoga for love marriage, कब लव अफेयर ब्रेक होगा, मल्टीपल मैरिज होंगी क्या, इंटरकास्ट मैरिज होगी, match making in a different way हम इसमें सिखाएंगे आपको, खाली गुणों से नहीं सिखाएंगे लेकिन वो भी सिखाएंगे, दशा मिलान, गुण मिलान, वो सारा का सारा आपका इसमें रहेगा। नेक्स्ट है हमारी चाइल्ड astrology, पूरी की पूरी चाइल्ड astrology का टॉपिक रहेगा कि कैसे हम देख सकते हैं किसी को बच्चे डिले होंगे, अबॉर्शन होंगे, कस्टडी के कौन से योगास होते हैं, मिस कैरेज के, कार्मिक दोषास के चाइल्ड, क्यों बच्चा नहीं होता है या किस टाइम पे हो सकता है, वो सब हम पढ़ेंगे। और हम यहाँ पर डिविजनल चार्ट्स के साथ ही सारा कुछ पढ़ेंगे। और प्रोफेशनल astrology पढ़ेंगे, कैरियर कॉम्बिनेशन, जॉब करे कि बिजनेस करे, हमारे कितने कैरियर में ऑब्स्टेकल्स हैं, चेंज कब आ रहा है, टाइप ऑफ कैरियर, लोन्स, ये सब पढ़ेंगे। जॉब्स और बिजनेस एजुकेशन के थ्रू होगा या अपने थ्रू होगा, फैमिली बिजनेस करेगा या नया बिजनेस करेगा या जॉब में ही करेगा या कुछ करेगा या नहीं करेगा, किसी और के साथ करेगा या वाइफ के साथ करेंगे, कैसे होगा, वो सब भी हम इसमें पढ़ने वाले हैं। मनी और वेल्थ के कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे। इसके अलावा हमारी इसमें रहेगी नेक्स्ट, हमारा इसमें जो लेवल 4 में रहेगी एजुकेशन astrology. ये सारे के सारे इस astrology के पार्ट्स हैं, इसमें आपको ये सारे तरह की astrology सिखाई जाएगी। कौन सा गुड एजुकेशन के लिए, फील्ड ऑफ एजुकेशन, ये टॉपिक्स नहीं है, ये टॉपिक्स नहीं है, अपने आप में पूरे पूरे कोर्सेज हैं। जैसे आप लोग कोर्सेज करते हो, ये अपने आप में uses of divisional chart, advance course, advance जब हम प्रिडिक्शंस करते हैं, तो जब हम डिविजनल चार्ट्स का यूज करते हैं तो तब हम इनका यूज करते हैं। एजुकेशनल astrology की आपकी ब्रेक्स कब आएंगे, आप प्रॉब्लम आती है 12th तक तो बच्चा बड़ा अच्छा था, कॉलेज में दिक्कत हो गई, तब 12th तक तो अच्छा था, तो फिर आपको कॉलेज में दिक्कत हो रही है तो आपको फिफ्थ हाउस से देखोगे। स्कूल में दिक्कत हो रही है तो वहां पर जो चार्ट आपका जाएगा स्टडी के लिए जो जाएगा, अगर आपका बच्चा 12th में, तो फिर हम वहाँ पर D4 chart को यूज करते हैं। तो वो सारे के सारे, अब हमारे को ये देखना है, हायर एजुकेशन का देखना है, तो फिर हम कौन सा चार्ट देखेंगे, उसके अलोंग विद the लगन चार्ट, कारका ऑफ एजुकेशन, ये सारा हम देखेंगे। उसके अलावा फॉरेन astrology हम इसमें पढ़ने वाले हैं कि आपके फॉरेन कनेक्शंस कैसे, कौन से योगाज है, क्या आप स्टडी कर पाओगे अब्रॉड में या मैरिज कर पाओगे, कौन से आपके ट्रैवलिंग के हैं और कौन से क्या आप बिजनेस वहाँ कर सकते हो या नहीं कर सकते, सेटलमेंट हो सकता है या नहीं हो सकता, या जॉब वहां पर अब्रॉड में आपका होगा या नहीं। हेल्थ astrology हम इसमें पूरा पढ़ेंगे, overall health, disease, basic health issues, sudden health issues कब होंगे, सीवियर हेल्थ इश्यूज कब होंगे, आपके डिप्रेशन बेसिस पे कब होंगे, कौन से ऐसे योग बनेंगे जब आपको एक्सीडेंट का इशू दिखाई देगा, हॉस्पिटलाइजेशन के कब बनेंगे, ये सारा हम इसके अंदर करने वाले हैं। इसके अलावा जो हमने सिर्फ ये टॉपिक्स लिखे हैं, लेकिन ये अपने आप में बड़े बड़े टॉपिक्स है। आपका कौन सा योगा फॉर लोन है, डेप्थ है, भाई बहनों के साथ कैसे रिलेशंस रहेंगे, प्रॉपर्टी लेनी है, कब व्हीकल्स लेना है, कौन सा इसके योग है, रिलेशनशिप अपने पेरेंट्स के साथ कैसे रहेंगे, ऊपरी किया कराया आप कैसे देख सकते हो, कौन सा ऐसा टाइम आएगा जब आप ब्लेमिंग एंड योगास लगा देखोगे, और राहु और केतु पे मिस्टिक पावर्स क्या है इनकी, वो सब हम पढ़ेंगे। एंड कॉन्सेप्ट ऑफ रेमेडी, उपाय, session and application of remedies, इसको भी हम बहुत डिटेल में करेंगे। उसका रीजन ये है कि हमने इसको लिखा तो छोटा टॉपिक है, हम इसमें आपको फॉर्मुलेशन ही पूरे सिखा देंगे कि कब हमें कैसे उपाय करने चाहिए। आज के टाइम में हमारे पास एक और भी बहुत अच्छा टूल होता है कि हम उन हाउसेस को यूज करके भी बहुत अच्छी पावर्स को क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन सबके लिए हमें पता होना चाहिए कि एक्चुअली में चीजें काम कैसे कर रही हैं। तो ये बहुत बड़ा कोर्स है, आप इसको देख सकते हो।
जी देखिए, ये जो एक एक पॉइंट हम मैडम बता रही है ना, ये एक एक पॉइंट एक एक चैप्टर है, और ये एक एक पॉइंट के एक एक क्लास के आप 5-5 6-6 हजार रुपये देते हो। तो ये पूरा का पूरा आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो मैं एक बार धीरे धीरे करके आपको दिखा देता हूँ, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो। लगभग 16 पेज का तो कंटेंट ही है। Level 1, level 2, level 2, level 2, level 2, level 3, level 3, level 3, level 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 4। ये कंप्लीट कोर्सेज हैं। और मैं बता दूं कि अगर इसमें से ही हम डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज को निकालेंगे ना तो लगभग 20 से भी ज्यादा कोर्सेज, 22 से भी ज्यादा कोर्सेज हो जाएंगे। लेकिन जो मेजर मेजर कोर्सेज होते हैं उनकी हमने जो ये प्राइस लिखी है आपकी, जैसे basic astrology, basic to advance, Shani की पितृदोष काल सब, marriage, child, education, career, astro yoga, ये तो हमने सिर्फ 10 12 ही 15 ही लिखे हैं। इसकी भी अगर आप वैल्यू निकालते हैं तो ये होता है 1,03,000 रुपए का कोर्स होता है, जिसका फ्लैट 50% ऑफ है सभी लोगों को 51,500 रुपए। मतलब आपको इसमें 4 किस्तें देनी रहेंगी। एक तो अभी एडमिशन फीस देनी रहेगी और हर 15 तारीख को आपको एक किस्त देनी रहेगी, जो भी आपका बैलेंस पेमेंट होगा। ये हमारी डिटेल है, बैंक डिटेल 9675176666, इस पे आपको पेमेंट करना रहता है। QR code भी हमने दे रखा है आपको, बैंक डिटेल भी हमने आपको दे रखी है। इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग्स आपको 1 साल के लिए मिलेंगी। इसकी जितनी भी PDF होगी आपको ग्रुप के अंदर मिलेंगी, जिसका आप इस प्रिंट आउट खुद निकाल के अपने पास रख सकते हो। वीडियो रिकॉर्डिंग भी आपको इस पर्टिकुलर की 1 साल मिलेगी। और जो भी ये कोर्स ज्वाइन करेगा उसको हमने यहाँ लिखा है एक astrology consultation, 1 date of birth की madam complete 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 astrological consultation भी जो 5100 वर्थ की मैडम देती हैं, वो भी आप सभी लोगों को जो भी ज्वाइन करेंगे उनको फ्री मिलेगी। तो आप इसका केवल एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और आज का जो हमारा वेबिनार का ऑफर है, वेबिनार का ऑफर वेबिनार में ही वैलिड रहता है, वेबिनार के बाद वो वैलिड नहीं रहता है, ये आप ध्यान रखना। बाकी सबको 51,500 में ही ज्वाइन करना रहेगा। मैं वेबिनार का ऑफर आपको बता देता हूँ मैडम, एक बार ये स्क्रीन
अच्छा, सॉरी सॉरी।
जी देखिए, ये 4 महीने का कोर्स रहने वाला है। सबसे पहले मैं बता दूं आपको, ऐसा ऑफर आज तक हमने कभी नहीं दिया है कि हमने 50% ऑफ देने के बाद भी कुछ दिया हो। लेकिन क्योंकि ये कोर्स बड़ा है, सभी को पेमेंट में दिक्कत भी आती है, हम आपकी और लोग सीखना भी चाहते हैं। ये 9 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। ऑलरेडी बैच बन चुका है, 17 लोगों ने ऑलरेडी एंट्री ले ली है। बाकी आप सब लोग जितने भी लोग आएंगे, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करूंगा। ये 4 महीने कोर्स चलेगा। 4 महीने में ये हर वीक में 3 दिन कोर्स चलेगा। 3 दिन कौन कौन से होंगे? मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, ये सारी की सारी कोर्सेज लाइव ऑन जूम होने वाले हैं। 9:01 पे इसका बेस्ट टाइमिंग है। हर क्लास का ड्यूरेशन 1 से 1.5 घंटा, कभी कभी 2 घंटा भी होता है, 2.5 घंटा भी होता है, लेकिन मिनिमम 1 our session रहता ही रहता है। हफ्ते में 3 दिन चलेंगी, 3-4 दिन आपको प्रैक्टिस के मिलेंगे या आपके और भी कोर्सेज कहीं चल रहे होंगे तो आप वो कर सकते हैं। 4 महीने तक लगातार ये कोर्स चलने वाला है। उसके बाद भी हो सकता है 2-4 क्लासेस ज़्यादा हो जाए। आज का जो आपका वेबिनार का ऑफर है वो ऑफर है कितना दे मैडम?
मैक्सिमम टू मैक्सिमम दे दो भाई।
Maximum to max. Ayushi Jain ji से पूछ लें कितना दें, 2000, 4000, 5000।
<laughs> पूछो।
किसने हैंड ही एक ही व्यक्ति ने कर रखा है, तो उसी से पूछ लेते हैं। मैडम कैमरा ओपन कर पाएंगे? मैडम मैं आपको 3 ऑप्शन, नमस्ते मैडम, 3 ऑप्शन दूंगा, उसी में से बताना है आपको, नहीं तो आप तो ऐसा Price लगाते हो कि हम दे ही नहीं पाएंगे।
नमस्ते मैम। Yes sir. ठीक है सर।
<laughs>
<laughs>
2000 डिस्काउंट दें, 5000 दें कि 10,000 दें, बताइए। ये जो भी आयुषी मैडम बोलेंगी 2000, 5000, 10,000, वो वेबिनार का ऑफर रहेगा।
सर
वेबिनार का ऑफर का मतलब ये रहेगा कि कल 7:07 से पहले पहले जो भी पेमेंट करेंगे उनको ये एडिशनल डिस्काउंट भी दिया जाएगा। तो अब आयुषी जी बताएंगी कितना देंगे।
सर मेरा ये कहने का मतलब है ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े, तो मैं चाहती हूँ कि आप 10,000 का ही डिस्काउंट दें। और जो मैम बहुत अच्छा पढ़ाती हैं वो सभी सब मैम से जुड़े। मेरा तो यही कहना है सर।
चलिए, तो आप सबको ये जानकर खुशी होगी 10,000 नहीं हम दे रहे हैं, हम आपको दे रहे हैं, आप सबको करने हैं 38,000 रुपए। अब 38,000 रुपए में आप पेमेंट कैसे करेंगे वो मैं बताता हूं। तो आयुषी जी ने 10,000 रुपए का डिस्काउंट मांगा है, तो 51,500 माइनस 38,000, तो हम आपको डिस्काउंट दे रहे हैं 13,500 रुपए का। लेकिन ये 13,500 रुपए का डिस्काउंट वैलिड है कल 7:07 तक। वेबिनार स्टार्ट होने के बाद कल का ऑफर आएगा, वो थोड़ा ज्यादा आ सकता है, मतलब उसमें थोड़ा आपको ज्यादा पे करना रह सकता है। अब 38,000 कोई भी एक साथ नहीं पे कर सकता, तो जो भी लोग ये ज्वाइन करेंगे वो 8,000 रुपये एडवांस देंगे, सीट बुक करेंगे, उनको ग्रुप में अंदर डाल दिया जाएगा। बाकी के जो 30,000 रहेंगे उनको हर महीने की 15 तारीख को देनी है, यानी आज अभी जो 15 तारीख आएगी तब, फिर अगले महीने की 15 तारीख और फिर तीसरे महीने की 15 तारीख। तो आपके ऊपर लोड भी नहीं रहेगा। 10,000 पे आप, 8,000 पे आप जमा करके और अपनी सीट को रिजर्व कर सकते हैं। स्कैनर आपके सामने है, बैंक डिटेल आपके सामने है। पेमेंट में किसी को दिक्कत आ रही होती है, किसी किसी में दिक्कत आ रही है, तो आप ये स्कैनर ले लीजिए। स्कैनर पे 2-2 हजार करके 4 बार स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, उसमें आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अब आपको सारा का सारा कोर्स मिलने वाला है 1,03,000 रुपए का, 50% ऑफ। सारे कोर्सेज इसके अंदर कवर हैं। इसके अलावा मैडम की एक कंसल्टेशन सभी को फ्री मिल रही है। इसके अलावा 13,500 रुपए का एडिशनल डिस्काउंट है जो कि सिर्फ और सिर्फ कल 7 बजे तक वैलिड रहेगा। उसके बाद आपको जो भी कल का ऑफर आएगा वो इससे थोड़ा 2-4 हजार रुपये ज्यादा आएगा। या आयुषी जी जो बोलेंगी 10,000 बोला है मैडम ने, तो कल आपको 10,000, 3,500 रुपये का ज्यादा एडिशनल बेनिफिट लेना चाहते हो तो आप सब लोग आज 7 बजे से पहले पहले, कल 7 बजे से पहले पहले पेमेंट कर दें। एक बार मैं पेमेंट का आपको वापस से दिखा देता हूं ताकि आप सब लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए।
बैंक से भी कर सकते हैं, क्योंकि कल 7 बजे तक का समय है आपके पास, तो बैंक जाकर भी कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड का लिंक चाहिए तो आप, मेरा नंबर है 7665559566, उस पर मांग सकते हैं। पेमेंट की स्लिप को आपके मेरे नंबर पे शेयर करना होता है। मेरा नंबर है 7665559566। जी मैडम, अब आप जो भी बताना चाहें।
हाँ देखो, एक चीज और भी बता देती हूँ, ये कोर्स जो है इसके बाद आप पूरी प्रोफेशनल प्रैक्टिस कर सकते हो। ये कोर्स में हमारा एक ग्रुप इसी कोर्स के साथ में अलग एक प्रैक्टिस ग्रुप बनेगा। आपको इस ग्रुप के अंदर, इस वाले कोर्स में मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन शीट भी दूंगी, उसके भी आंसर्स आपको देने पड़ेंगे, क्योंकि इस कोर्स को सिखाने का मतलब ये नहीं है कि इसको एज ए इग्नोरेंस लिया जाए। ये कोर्स ऐसा कोर्स होना चाहिए जहां पर आपको प्रैक्टिस, ज्योतिष से प्यार और उसकी अंदर की कोर्स को करके आप अपने जीवन के अंदर अपनी सोल्यूशंस और वो करके कर पाओ। जितना भी हमारे गुरुओं का ज्ञान है, जितना भी हम उसे प्रैक्टिकल मॉडर्न टाइम में करते हैं, चाहिए हमें उसको कर पाओ, नहीं तो कोर्स करने का कोई हमें बेनिफिट मिलता नहीं। ठीक है, तो ये हम उस तरह से करेंगे और आपको मतलब पढ़ के बहुत मजा आएगा। बस मैं तो यही कह सकती हूँ। और <laughs> कि जिसको ज्योतिष जाननी है, प्रेम करना है, आओ हमारे पास, हम प्रेम करवा देंगे। मैंने अपनी लाइफ चेंज करी है, आपकी लाइफ भी चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो एक बारी ये बता के फिर मैं ले लेती हूँ।
जी जी।
एक बार छोटा सा ड्रॉ करके बता देती हूँ ताकि कुछ लोगों को दिक्कत आ रही थी। देखो, जब भी आप कोई होरोस्कोप बनाओगे ना, आपके पास इस तरह के ये होता है हमारा फर्स्ट हाउस, ठीक है। इसमें कोई भी नंबर लिखा हो सकता है, वो राशि का होता है, ठीक है। मैंने ऐसे ही 5 लिख लिया, ये राशि का नंबर है, ये हाउस हमारे फिक्स होते हैं हमेशा। जो है आपको यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं ये इस तरह से, जैसे क्लॉक हमारी ऐसे चलती है, ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज चलता है। तो ये होता है हमारा लगन, ओके। ये होता है हमारा फिफ्थ हाउस और ये होता है हमारा नाइन्थ हाउस, ओके। तो फिफ्थ हाउस से हम देखते हैं हमारे फिफ्थ हाउस से हमारे कौन से कर्म मैंने अभी आपको बताए हैं। फिफ्थ हाउस से मैंने आपको बताए हैं हमारे संचित कर्म। एक बार आप इसको देख लो फिर बताती हूँ। ये होते हैं आपके प्रारब्ध, सिक्स हाउस प्रारब्ध, एट्थ हाउस प्रारब्ध और 12th house प्रारब्ध। लेकिन ये कौन से प्रारब्ध होते हैं? ये होते हैं हमारे वेरी स्ट्रॉन्ग प्रारब्ध, इसे बोलते हैं हम ऋणाधिक, ऋण वाले। इसको ये सबसे स्ट्रॉन्ग होते हैं, इसको हमें पे करना ही पड़ता है और ये जन्मों जन्मों तक चलते हैं। इनके सबके सोल्यूशन अभी बताती हूँ आपको मैं। ऋणाधिक, ठीक है। और ये होते हैं हमारे क्रियामान कर्मा, जो हमारे हाथ में है इस जन्म में, क्रियामान कर्मा। नाइन्थ हाउस हमारा क्रियामान कर्मा, और ये इसमें हमारी फ्री will भी है प्लस क्रियामान कर्मा। इसकी हमें जरूरत क्यों है ये बताती हूँ अभी। और ये जो लगन है ये टोटली फ्री will कर्मा है, जिससे आप अपने सारी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि फ्री will आपकी चलेगी। इस त्रिकोण को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है ज्योतिष में, ठीक है। कहते हैं ये त्रिकोण, इसको first house, fifth house, ninth house, इसको लक्ष्मी स्थान भी बोला जाता है। तो इसको ठीक किया जाता है ज्ञान भक्ति से, यानी नॉलेज से। इसको ठीक किया जाता है भक्ति से, भक्ति, ठीक है, इसको भक्ति से किया जाता है। और ninth house is very important in our life, इसको किया जाता है कर्म से, कर्म से, कर्म जो हमारे हाथ में है, ठीक है, कर्म योग से चेंज किया जाता है। और वैसे भी ये जो नाइन्थ हाउस है ये पांचवें से फिफ्थ हाउस से आपका फिफ्थ होता है। देखो यहाँ से गिनोगे ना, 1 1 2 3 4 5, तो ये हमारे हाथ में है। और ये जो कार्मिक योग, कार्मिक है यानी कि क्रियामान कर्मा है, ये हमारे हाथ में है। और इससे हमारे सारे कर्मा कैसे ठीक हो जाते हैं उसकी बात अब मैं आपको बताऊं। क्रियामान कर्म आपको चार्ट से मैंने बता दिया, अब उसका मैं आपको रिडम्पशन बताऊंगी कि कैसे हम अपने रिडम्पशन कर सकते हैं।
5 मिनट बता देते हैं, फिर थोड़ा बता देंगे। तो जो फिफ्थ हाउस के हैं, इसके लिए मैंने आपको क्या बताया कि हम इसको भक्ति के द्वारा यानी कि मंत्र चांटिंग के द्वारा भी कर सकते हैं, ठीक है। दूसरे तरह के आते हैं हमारे प्रारब्ध कर्मा, जो कौन से हाउस से देखे जाते हैं, 6, 8, 12 से देखे जाते हैं, और उसमें भी 3 वैरायटी है, दृढ़, अदृढ़ और ऋणाधिक कर्म, ठीक है। दृढ़ कर्मा क्या होता है, जो कि इनको बहुत आराम से आप अपनी लाइफ में रिडीम कर सकते हैं। किसको रिडीम, इसको क्या बोलते हैं, दृढ़ कर्मा को। तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, जैसे प्रारब्ध हमें भोगने ही पड़ते हैं, ये रिपीटेड ना हमारी लाइफ में आते हैं, लेकिन क्या फर्क लगता है दृढ़ और अदृढ़ का, क्या डिफरेंस आता है, वो कभी कभी आते हैं, और अदृढ़ क्या होते हैं, वो थोड़े लॉन्ग टाइम होते हैं। लेकिन दोनों कर्मों पे हम अपना काम कर सकते हैं, जिससे दृढ़ तो बिल्कुल आपके समाप्त हो जाएंगे और अदृढ़ जो होते हैं वो आपके धीरे धीरे उनकी इंटेंसिटी जो है कम कम हो जाती है, ठीक है। तो अगर मान लो किसी का <clears throat> ये ऋण, ये क्या बोलते हैं, दृढ़ कर्मा है, तो ये मेनली किस पे आता है, ये हमारे आता है ऑलमोस्ट हेल्थ पे आता है, ठीक है, हेल्थ पे आता है। तो हेल्थ के लिए हम कौन सी रेमेडीज कर सकते हैं, फास्टिंग। जो प्लेनेट आपका वहां नजर आ रहा है आप उससे रिलेटेड फास्टिंग, औषधि दान, मतलब आपको जो प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड आपको दवाइयों का डोनेशन करना होता है। आपको जो प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड बीमार लोगों की सेवा या उनको दान करना होता है, उनकी वैदिक पूजा करानी होती है, और गुरुओं का सानिध्य आप लोगे तो आपका ये पूरी तरह ठीक हो जाए, ठीक है। और अदृढ़ से क्या इफेक्ट आता है हमारी लाइफ के अंदर, उससे आते हैं हमारे को मनी इश्यूज। मनी के जो इश्यूज आते हैं वो हमारे पास आते हैं अदृढ़ से। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, भंडारा लगाना, डोनेशन देना, भंडारों में डोनेशन देना, और इसके अंदर आपको कंटिन्यूस करना पड़ता है। एंड बाकी सारी चीजें भी, जैसे मंत्र दान, मंत्रों की चांटिंग है, ये सब भी आपको करना इसके अंदर पड़ता है। तो आपकी इनकी इंटेंसिटी धीरे धीरे कम हो जाती है। लेकिन जो ऋणादि है उसको हम बोलते हैं रिलेशनशिप, वो हमारे बहुत मुश्किल से ठीक होती है। वो हमारे रिलेशन से भी जो होते हैं जैसे कि एक किसी के बच्चे का लॉस हो जाना, किसी के यंग एज में पार्टनर का लॉस हो जाना, किसी का कुछ हो जाना, कुछ ऐसे होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो बाद में हो जाते हैं। तो वो उनके लिए बहुत काम करना पड़ता है, उसके लिए आपको जीवन भर काम करना पड़ता है और करते रहना पड़ता है। लेकिन इन सब का रिडेम्पशन किससे होता है? इन सब का रिडेम्पशन होता है क्रियामान कर्मा से। क्रियामान कर्मा कौन सा है? नाइन्थ हाउस, जो कि हमारा कर्मों का भी भाग्य है और जो कि क्या क्या करता है, एक तो ये हमारे प्रारब्ध को कम करता है, दूसरा इसका एक पार्ट, क्रियामान कर्मा का एक पार्ट हमारे प्रेजेंट लाइफ के लिए चाहिए और एक पार्ट हमें संचित करके भी लेके जाना है अपने नेक्स्ट जन्म के। तो अब इसके उपाय किस तरह से होते हैं? इसके उपाय होते हैं दो तरह से। एक तो होते हैं धर्म साधना द्वारा, ठीक है। दूसरा धर्म साधना ज्योतिष पढ़ना भी इसका एक उपाय है, क्योंकि वैदिक ज्योतिष क्या है? नाइन्थ हाउस है। और गुरु ज्ञान ये सब है, मंदिरों की सेवा करना, तीर्थ स्थान करना, सारी जितनी भी चीजें हैं इन सबको आपको करना, ये सारा का सारा आपका इसका एक पार्ट है। और दूसरा पार्ट क्या है? तीन तरह की चीजें होती हैं जो हमारे अंदर से पैदा होती हैं, that is कार्मिक, वाचिक एंड मानसिक। तीन तरह के कर्मा को हमें करना है। कार्मिक क्या होता है? हमें कोई ना कोई कर्म करना है। हम जब तक कर्म नहीं करेंगे हम भाग्य प्रधान नहीं हो सकते, कर्म भाग्य से जागृत होता है। दूसरा, हमें किसी को ऐसे वचन नहीं बोलने जिससे कि वो खराब हो जाए। आप अपने बच्चों को ऐसे ऐसे शब्द बोलते हो जिसके कारण क्या होता है कि बच्चे के अंदर वो चीजें आपको थोड़े दिन में एक्शन में दिखाई देने लगती है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अर्चना जी मुझे हमेशा बोलते मैडम आपने ये नहीं कराया वो नहीं कराया, तो मेरा चौथी बार इनका बिहेवियर कैसा होगा? अगर ये मुझे ये बोलेंगे मैडम आपने तो ये बहुत अच्छा कराया था लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आया, तो मेरा एटीट्यूड इनके प्रति चेंज हो जाएगा और आपके प्रति आपके कर्म नहीं बनेंगे। तो हमें उन वचनों का भी ध्यान रखना है। तीसरा, हमें किसी को टॉर्चर नहीं करना। ये सारे के सारे तीन एक्शंस पे, लेवल्स पे जो आपके कर्मा क्रिएट्स होते हैं वो सारे के सारे आपके भाग्य को कमजोर करते हैं। और जितने भी आप वाचिक कर्मा करते हो, किसी को भी गलत शब्द बोलते हो, वो सारे के सारे आपके ओरा को खराब, सारे के सारे आपका ओरा डिस्टर्ब हो जाएगा, आपके अंदर जो है एनर्जी नहीं रहेगी, आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी नहीं रहेगी, आपको ब्लेसिंग्स नहीं आएंगी, क्योंकि आप खुद ही बीमार रहने लग जाओ। तीसरा, आपको कभी भी किसी को टॉर्चर नहीं करना चाहिए, क्योंकि टॉर्चर करने से जो मानसिक लेवल पे कर्मास होते हैं प्रारब्ध फिर से बनने लगते हैं। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है क्रियामान कर्मा। ज्योतिष में भी क्रियामान कर्मा का बहुत बड़ा रोल है और इनसे हमने अपनी बहुत लाइफ चेंज करी है। मैं आपको अभी आगे के वे बाद में करेंगे, पहले थोड़े बहुत क्वेश्चन ले लेते हैं ताकि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं, पहले उनके क्वेश्चन लेते हैं, बाकी बाद में देखेंगे। तो आपको समझ में आया होगा आज की कर्मास की क्या वैल्यू है और कैसे हमारे ज्योतिष में रिफ्लेक्ट होते हैं और कैसे हम इनको ठीक भी कर सकते हैं। मैं आपको एक रेमेडी दे देती हूँ, मेरे दिल में आ रही है क्योंकि मैंने किसी को दी थी। किसी का छोटा बच्चा हो, बड़ा बच्चा हो, अल्पायु हो, मतलब उम्र का ऐसा हो, या फिर किसी के घर में कोई फीमेल हो, आईसीयू में है, ठीक है, महामृत्युंजय जप का जाप करा दो, हजारों में नहीं लाखों में। ये वेदा में लिखा हुआ उपाय, 5 लाख मंत्रों का जाप करा दो, कहता है बंदा वापिस आ जाता है। और ये प्रूवन है, मैंने आज तक 5 लाख तो नहीं कराए, लाख कराए हैं, उससे भी काफी फायदा मिला है, लेकिन 5 लाख। तो पहले क्वेश्चन ले लेते हैं। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि मैं क्यों फेस कर रहा हूँ और वो क्यों फेस कर रहा है, और जो आप और क्रियामान कर्मा को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, हम और अच्छे बना सकते हैं, क्योंकि वही हमारे पास एक बैंक बैलेंस है। ठीक है, चीजों को let go करके, चीजों को क्रिएट ना करके, टॉक्सिक रिलेशंस को मत करो जितना हो सके, है ना। तो आप उसको करोगे, यही आपके पास एक बैलेंस शीट है जो आपके भी काटेगी और कल के भी आपके साथ लेके जाएगी। तो क्वेश्चन ले लेते हैं पहले, ताकि
जी, क्वेश्चंस ले लेते हैं और कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। जिसको भी क्वेश्चन पूछना है क्लास से रिगार्डिंग या आज मैडम ने जो बताया उससे रिगार्डिंग, आप हैंड रेज कर सकते हैं। कैमरा आपका ओपन होगा तो क्वेश्चन ले लिए जाएंगे। सिंपल जैन जी से बात कर लेते हैं।
जय जिनेन्द्र मैम। जय। मैम जैसे कि अगर हमारे फोर्थ हाउस में से बृहस्पति है और आपने बताया जैसे जो बच्चों का भी हाउस होता है।
बहुत नॉइस आ रही है मैडम आपके यहाँ से, आवाज बहुत आ रही है आपके पीछे से।
अरे टीवी की आवाज बंद कर दो।
यस,
मैम अगर किसी किसी का भी बच्चा बड़ी एज में अगर डेथ हो जाती है तो वो किस कर्म के में आता है?
प्रारब्ध,
प्रारब्ध कर्म में। तो मैम मैंने उसके साथ जरूर पिछले जन्म में कुछ बुरा किया होगा, तो इस जन्म में उसके जाने के बाद मैं उससे बहुत माफी मांगती हूँ। तो क्या मैं ये कर्मा मेरा उसका मतलब उसके साथ कट रहा है कि अगले जन्म के लिए?
हाँ, रिडीम होता है, रिडीम होता है, लेकिन साथ ही हम सभी लोग ह्यूमन लाइफ में है। कहते हैं कि अगर ज्योतिष में भी बोलते हैं, अगर आपकी शुक्र की दशा यंग एज में आती है तो आपको फायदा होता है कि 70 साल में आए तो फायदा होगा।
यंग एज में।
यंग एज में।
यंग।
तो जब हम इस ज्ञान को समय पे ले लेते हैं, आज मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझती हूँ कि मैंने उस एज में किया जिस एज में मेरी बेटी का पूरा बहुत छोटी उम्र थी, लेकिन मैं उसका पूरा बेनिफिट उठा पाई और मैंने अपनी पूरी लाइफ को चेंज कर पाए। और जो जो गुरु बोलते गए वो वो चीजों को अपनाया। और कैसे हमारे होरोस्कोप में जो एक योग है वो काम ही नहीं करते। आप बहुत सारे होरोस्कोप में देखोगे बुरे योग होने के बाद भी कुछ काम ही नहीं हो रहा, उनका सब अच्छे हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि उन्होंने अपने कर्मास की लेवल्स को चेंज कर लिया। That is the ultimately way. और उसमें आप ज्योतिष के सारे उपाय करते हो। जब हम 10th house के किसी राहु के प्लैनेट्स का करते हैं, या हम सैटर्न के प्लैनेट का करते हैं, या मरकरी के प्लैनेट्स का करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स, क्योंकि हमारे प्लैनेट्स कई बार खुद बैठ के, कई बार आस्पेक्ट में जब इन्फ्लुएंस में आते हैं तो वो हमें अपना पूर्ण फल नहीं दे पाते। इन्फ्लुएंस वाले प्लैनेट्स को भी ठीक करते हैं तो हम इस लाइफ में भी बहुत कुछ ठीक कर सकते
नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं आयुषी जैन जी का।
हैं। जी आयुष,
जय मैम।
जय जी
मैम आप बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं और आपने जो जो एक्सप्लेन किया बहुत अच्छे से किया मैम आपने।
Thank you. आपके दिल तक पहुंचा?
और बिल्कुल। Yes ma'am. Yes ma'am.
चलो
Ma'am मैं ये कह रही थी astrology है ना मुझे टफ लगती है।
बोलो।
मेरे पता आपको मैं अपनी बताऊं तो मुझे ना astrology पढ़ते हुए नींद आ जाती है, पर आज नींद नहीं आई मैम। तो मैं ये कहना चाह रही थी कि क्लास में कर सकती हूँ क्या मैम?
देखो आयुषी, पता है क्या होता है? देखो अभी इसमें बहुत सारी astrology की ब्रांचेस है। होता क्या है, जब हम भी 8-10 दिन के कोर्स कराते हैं, हफ्ते कराते हैं, we have a lot of challenges, है ना। जब हम वहां बात करते हैं 5वें नंबर की राशि, बहुत लोगों को समझ नहीं आता। When you continuous processing of this thing, है ना, astrology is the not one day. जब आप स्टेप बाय स्टेप करते हो आपको समझ में आ जाएगा कि लियो की बात हो। हाँ, लियो की जो डिग्रीज होती है 120 से 150 तक रहती है, तो आपको ऑटोमेटिकली वो जो एक अल्फाबेट्स होते हैं ना वो आ जाते हैं। तो फिर आपकी कहते हैं ना जितनी मजबूत नींव होगी, फाउंडेशन होगी, उतना ही होगा। I can understand. और आपने कभी भी पढ़ा है, आपको आया नहीं आया, जितना भी आया अच्छा आया बुरा आया वो एक अलग बात है, लेकिन क्या आपको astrology टफ लगी?
मैं astrology तो टफ लगती है और आपने जो भी पढ़ाया वो तो अभी तक समझ में आया है।
तो फिर आ गया ना, तो वो भी आ जाए। मेरे को नहीं पता आपको कैसे आ जाएगा, पर मुझे ये पता है आ जाएगा।
ठीक है ma'am. Okay ma'am, thank you ma'am.
Thank you ji, thank you very much.
Thank you ji.
Rupali Johri ma'am, Radhe Radhe ji.
नमस्ते सर, नमस्ते मैम। बहुत अच्छा बताया आपने।
नमस्ते हैं आप?
मतलब यही एक एक घंटे में हम अपना कर्म, 90% रिमूव कर सकते हैं। इतनी अच्छी बात आपने बताई कि मोक्ष तक ले जा सकती है ये बात।
Yes,
तो इतना लाइफ का सीक्रेट आपने बता दिया, राइट।
thank you.
मुझे कुछ पता ही था, मेरे मतलब मैंने जब नाम दीक्षा ली थी तो मेरे गुरु ने ये करो वो करो ये बताया था, लेकिन एज क्लियरिफिकेशन हो गया कि हमारे लाइफ में या मेरे लाइफ में क्यों ऐसे चेंजेस आए, तो इसका आज रीजन पता चला। मुझे ये पूछना था कि आपने 8 हाउस को बोला था वेरी स्ट्रॉन्ग रून है, प्रारब्ध रून, तो वहाँ पे जो ग्रह है उस ग्रह से रिलेटेड आपको औषधि वनस्पति का स्नान करना चाहिए या मंत्र चांट करना चाहिए या कुछ।
नहीं देखो, वो ये जो 8th house का आता है ना, देखो तो रूपाली जितना मैं आपको देख पा रही हूँ, कोई ना कोई आपका स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप इशू है क्या?
वो सब कुछ है, लेकिन आपने जो वहां पे दिया है ना कि वहां पे, हाँ यस, मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई, वो रिलेशनशिप कैंसल हो गए, वो हो गए।
नहीं, मैं बता रही हूँ, यस यस, वो आपने फेस कर चुके हो आप। अब ये आपको हेल्थ में आएगा, तो आप क्या करना, मैं इसीलिए आपको पूछा कि अगर क्या होता है, कई बार ऐसा चैलेंज होता है कि कई बार लोग बेड रिडन होते हैं, या कहते हैं ना हम जब इंसान बहुत बीमार होता है, कोई भी हो, मैं भी होती हूँ जब बहुत बीमार कभी होती थी, मैं भगवान उठा ले इससे अच्छा, तो ये स्टेज नहीं देखी, जिसको हम बोलते हैं मारक जैसी, राइट।
यस।
तो अभी आपके साथ वो एक सिचुएशन हो चुकी है, लेकिन जब आपको हेल्थ पे आएगी तो आप अपनी उस चीज की, मैंने अभी आपको क्या बताया, उसके मंत्र जाप, उसका डोनेशन, उसी तरह के बीमार लोगों को उस तरह की दवाइयों को देना जो आपको है, और मेडिसिन का डोनेशन करो।
वैसे भी जो भी उपाय आपने स्टार्ट टू एंड बताए वो सब
मंत्र और उसकी औषधि से भी आपने स्नान कर सकते हो, जो भी वह प्लेनेट बैठा है उसकी औषधि से, मतलब कि उसकी हर्ब से कर सकते हो। आपकी हो गए।
म्यूट हो गया, म्यूट हो गया, अनम्यूट करिए, अनम्यूट करिए।
कि गुप्त दान करना है, तो वो भी बात इतनी अच्छी तरह से बताई है ना कि उस दिन मेरा बर्थडे था, 2 दिन बाद, तो सारी जगह पे गुप्त दान हो गए।
चलो अच्छी बात,
मतलब ये थोड़ा सा सीक्रेट और भी आपने बताया था, वो मेरे लिए बहुत अच्छा चला, इसीलिए मैं आपकी धन्यवाद करती हूँ, बहुत अच्छा ज्ञान दिया।
thank you.
Thank you, thank you very much.
किसी ने मुझे एक क्वेश्चन पूछा था, why we do Vedic astrology?
Ji.
We have a lot of branches, but why we do Vedic astrology? What I have said in this session, the ninth house is in our hand. Ninth house, we can create a good karmas. Or Vedic astrology is connected to which house?
Ninth house. Secondly, it is the mother of the all astrology. Her astrology में जो बेसिक चार्ट यूज होता है वो लगन चार्ट ही होता है। अभी तक कोई ऐसी astrology नहीं है, इसी से निकली हुई सारी चीजें हैं। कितने सालों पुरानी है ये। मेरे गुरुजी कहते थे कि जब आप करते हो, whether you gain something और not, it is not कि everything you count in money which is countable. अगर कोई व्यक्ति किसी को कुछ चोट लग जाए, एक्सीडेंट हो जाए, वो कहे मेरा सारा पैसा चला जाए, मेरा बंदा बच जाए, और बंदा बच गया चाहे पैसा चला जाए, पैसा तो और कमा लेते हैं। तो जरूरी नहीं होता कि हम हर चीज को काउंट कर सकें। ठीक है, तो वो सबकी मदर है। तो आपको उस तरह से सोचना, आप कितनी भी पढ़ते रहो, कोई भी ब्रांच पढ़ते रहो, that is different. और उसका आपको पढ़ने की कोई वो नहीं होती ना, जितना मर्जी पढ़ो।
जी जी जी। अंकिता भंडारी जी का ले लेते
Ma'am, Radhe Radhe ma'am. Ma'am मैंने एडमिशन तो ले लिया है, पर मेरा एक क्वेश्चन है कि मैं अंदर से मैम थोड़ा सा मुझे, वैसे मेरा मन था कि मैं मैम vaastu सीखूं, मतलब इनिशियली बता रही हूँ, प्रश्न कुंडली के बाद vaastu का मन था, लेकिन किसी ने ग्रुप में से ही कोई फ्रेंड बन गई और उसने सबसे पहली बात मुझे सजेस्ट करी, नहीं आप चित्रा मैम से ही astrology सीखना, कहीं और से नहीं सीखना, उन्हीं से ही सीखना। चलो कर लिया मैम, वो भी हो गया, एडमिशन ले लिया। बस एक डर है मैम मन में कि जैसे सब लोग कहते हैं कि हमें 15 साल हो गए इस फील्ड में, या जो भी मतलब 20 साल हो गए, अभी भी इतने ग्रह योग हैं, इतना मतलब वास्ट है, तो मैम सच है मैम ये बात?
ऐसे सोच, क्या क्या बोला आप, उसके एसेंस को समझोगे, there is no limit. ठीक है, जब आप उसमें चलोगे, उसमें D6, हमने तो इसी भी सेक्टर पे जाना है ना, आप इसी पे काम करना। आपको क्या किसी चीज का कोई अंत है? आप गिरोगे चोट लगेगी नहीं लगेगी, चौथी मंजिल से गिर के बंदा बच गया, बिल्कुल ठीक, कोई रूल है? बैठ के फर्श पे से पैर फिसल के उसकी डेथ हो गई, कोई रूल है?
बिल्कुल। हम्म,
किसी भी चीज का कोई रूल है? किसको क्या होगा क्या नहीं होगा?
तो ठीक बात है मैम। तो मैम एक ये भी चीज है कि जैसे मान लो 4-5 महीने में हमने ये मतलब क्या मैम प्रैक्टिस तो मैम फिर प्रैक्टिस से ही आएगी ना, मतलब वही वाली बात
अंकिता जी, मेरा एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसको नहीं आएगी, that's all. आपको अपने पर भरोसा है, मुझे अपने आप पे भरोसा है, बात खत्म।
है। <laughs> ठीक है।
ठीक है।
ठीक है।
ठीक है
सही जगह पहुंच गए हो मैडम, अगर किसी ने रिकमेंड किया है तो कुछ सोच समझ के ही किया होगा, बाकी किसी ने।
मैम, आपकी कोई है जिन्होंने आपसे शायद 53 कोर्सेज करे हैं, उन्होंने नोट्स मांगे थे ग्रुप में, उनको मैंने नोट्स सारे अपने प्रश्न कुंडली के 4 दिन के दे दिए,
अरे राज को राज रहने दो, सारे राज क्यों खोल रहे हो कोई? <laughs>
और बस उन्होंने जो मुझे बताया उसको मैंने ऐसे फॉलो किया, बस आंख बंद करके।
जी।
Don't worry, आपने भरोसा किया है तो आप छोड़ दो, अभी नेगेटिव वेगेटिव सोचना छोड़ दो।
नहीं नहीं नहीं, नेगेटिव तो कहीं से नहीं। ठीक है मैम,
यहाँ
और vaastu भी मैडम आपको हम सिखा ही देंगे, आप केवल
ठीक है, thank you.
बस
3 महीने इंतजार करो, vaastu भी पूरा सिखा देंगे आप। और हमारे यहाँ पर vaastu भी जब होगा ना तो ऐसे नहीं होगा कि एडवांस करो, प्रोफेशनल करो, फिर ये करो वो करो।
मैं आपको एक चीज,
हम आपको रत्नादाय, आपको industrial vastu, professional vastu, master of vastu करा देंगे, आप उसकी टेंशन ही मत लो, ठीक है।
ठीक है।
अंकिता जी,
और जब astrology और vaastu दोनों ही सीख जाओगे ना तो कमाल के कंसल्टेंट बनोगे। और अब एस्ट्रोलॉजर के पास सबसे ज्यादा कंसल्टेशन आती है, vaastu वालों के पास कम आती है, लेकिन उनका अमाउंट ज्यादा होता है। तो दोनों ही चीजें आप ऐसी सीख जाओगे कि मास्टर बन जाओगे आप, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं वंदना जी का।
और अंकिता जी, astrology जो है ना, उसके बिना बाकी साइंसेस आपकी वैसे ही काम करती हैं।
समझ में भी नहीं आती है फिर दिशाएं विशाएं ये वो कुछ समझ में नहीं आएगा आपको अगर।
सारा चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती ना, लेकिन पढ़ना सारा ही पड़ता है। जब आप यहाँ पर दशा एक्टिवेशन देखोगे तो आपको समझ में आएगा मुझे बाकी चीजों को छेड़ना ही नहीं ना।
जी
जब सर्दी आई नहीं तो रजाई क्यों निकालनी है? आप छोड़ दो अभी, नेगेटिव बस क्लास में हो, बस छोड़ दो मेरे ऊपर, बात खत्म। हाँ जी,
Radhe Radhe ma'am, Radhe Radhe sir.
Radhe Radhe.
कैसे है मैम सर?
बहुत बढ़िया वंदना।
मैम मेरा पेमेंट कल हो जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि टाइमिंग का थोड़ा इश्यू लग रहा है। मीन्स वो शाम को, रात को 9 बजे अगर ज्यादा स्टूडेंट हो गए तो दो बैच में सर कर सकते हैं क्या दोपहर को?
ये कोर्स तो मैडम रात को 9 बजे ही चलेगा, क्योंकि ऑलरेडी एंट्री आ गई है, तो अभी 50-100 एंट्रीज तक तो यही बैच चलने वाला है।
अच्छा। दोपहर में 3 बजे 4 बजे ऐसा नहीं पॉसिबल?
मैडम 3 दिन की क्लासेस हैं, 4 दिन आपको मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, आना, क्वेश्चन आंसर करना।
नहीं, प्रैक्टिस के लिए बोल रही हूँ वो प्रैक्टिस तो हो जाएगी, उसमें प्रॉब्लम नहीं, मैडम इतना अच्छा सा करवा के लेते हैं। लेकिन टाइमिंग रहता है ना, वो सब ऑफिस से आते हैं और थोड़ा बॉम्बे में रहते हैं तो आउटिंग।
हाँ वही बस आपको थोड़ा सा देखो 4 महीने देने पड़ेंगे। बहुत बार क्या होता है जब हम आफ्टरनून का रखते हैं तो बहुत सारे मेल ज्वाइन नहीं कर पाते हैं, या वर्किंग वुमेन ज्वाइन नहीं कर पाती है।
हाँ।
वर्किंग वुमेन बोलती है कि हम अभी सारा दिन काम करके करते हैं तो फिर दिन में कैसे करें, इसीलिए ये टाइम चूज किया गया है कि जो हाउस वाइफ्स हैं वो थोड़ा सा एडजस्ट कर लें, सारा काम करके रखें।
यस यस।
हस्बैंड वगैरह अगर थोड़ा 9 9:30 आते हैं तो उनको थोड़ा 1 घंटे के लिए एडजस्ट कर सकते हैं, और जो वर्किंग लोग हैं वो सारे के सारे एडजस्ट हो जाते हैं। तो इसीलिए आप ये timing is the best timing. ज़्यादा लेट भी रखते हैं तो फिर सभी को दिक्कत होती है, इसलिए 9 बजे ही रखा गया है ताकि किसी को 8 बजे 9 बजे ड्यूटी छूट जाती है तो 10-15 मिनट में आके ज्वाइन कर सके, और सब हाउस वाइफ भी ज्वाइन कर सके, वर्किंग वुमेन भी ज्वाइन कर सके, वर्किंग मैन भी ज्वाइन कर सके, इसीलिए ये टाइम रखा गया है। बड़ा कोर्स है, इसका टाइमिंग बाकी तो आपको पता ही है, 12 बजे भी कोर्स आते हैं, 3 बजे भी आते हैं, 5 बजे भी आते हैं हमारे कोर्स।
हाँ, मैं।
आप करिए कोर्स, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी हम बैठे हैं आपके लिए। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, हम कल क्वेश्चंस और भी लेंगे। कल हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा the power of Rahu and Ketu. आपकी लाइफ में राहु और केतु की जो पावर है किस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो, क्या वीकनेस रहती है उसकी, सभी की चर्चा करेंगे। बहुत इंफॉर्मेटिव सेशन रहने वाला है। लेकिन वेबिनार ज्वाइन करने से पहले पहले 8,000 रुपये सभी लोग डाल दीजिए, नहीं तो आपको 3,500 रुपये का नुकसान हो जाएगा। 38,000 रुपये का आज ये कोर्स है, 1,03,000 में आपको 50% ऑफ तो सभी को हमने दिया है, चाहे वो 9 तारीख तक एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन कल 7 बजे तक अगर आप करेंगे तो ये कोर्स आपको पड़ेगा 38,000 का, यानी 38,000 रुपीज का। इसमें से 8,000 आपको कल 7 बजे से पहले पहले जमा कराने हैं, बाकी के जो 30,000 रहेंगे वो आपको जमा कराने रहेंगे हर 15 तारीख को, यानी कि 15 जुलाई, उसके बाद अगले महीने 15 तारीख को, और उसके बाद अगले महीने की 15 तारीख को। इस तरीके से 3 महीने तक आपकी ये किस्तें चलेंगी, कोर्स 4 महीने तक चलेंगी।
पुरुषोत्तम जी तीसरा महीना नहीं आएगा, तीसरा महीना नहीं आएगा,
जी सॉरी
दो ही बार आएंगे ना, 15 15, तीसरी बार कहाँ आएगा?
मैडम, 38,000 है ना, तो 8,000 करेंगे तो 10-10 हजार 3 बार आएंगे ना।
हाँ, 10-10 हजार आएंगे, मैंने सुना 15 15, I am sorry.
15 तारीख को आपको करने हैं, 10-10 हजार रुपये करने, अमाउंट 10-10 हजार ही करना है।
अच्छा, तो
तो कल मिलते हैं सेम टाइम पे, जिससे क्वेश्चन रह गए हैं कल ले लेंगे, सेम आईडी सेम पासवर्ड से, the mystic power of Rahu Ketu.
ठीक।
Thank you for joining this wonderful session. और मैडम आपने इतना प्यारा सेशन दिया आज, मजा आ गया, इतनी अच्छी चीजें बताई। इन 4 दिनों में हम बहुत सारी चीज ऐसी सीखने वाले हैं, अगर आप किसी कारणवश कोर्स नहीं भी ज्वाइन कर सकते तो भी आपको बहुत आनंद आने वाला है। तो अपनी फ्रेंड्स फैमिली जहां पर भी आप ये लिंक शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए, ताकि कल इसी टाइम पर वो ज्वाइन कर सके। Thank you very much. Radhe Radhe to all. Stay blessed, keep learning, upgrade yourself. Thank you very much. Radhe Radhe to all.
Thank you, thank you, thank you.
Radhe Radhe ma'am, Radhe, good night.
Radhe Radhe.
Radhe Radhe.
Thank you so much ma'am. Radhe Radhe.
Radhe Radhe ma'am.